Hello guys, welcome to my YouTube channel. My name is Manish Gupta and you are watching BSCG lectures. तो एक बार गाइस आप सभी का फिर से स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। जैसा कि जानते हैं कि हमारा यूट्यूब चैनल का नाम है BSCG lectures और बहुत सारे बच्चों का कमेंट था कि सर आप Zoology पढ़ाइए, Zoology पे वीडियो डालिए। तो उन्हीं सभी बच्चों के डिमांड पर हमने Zoology का वीडियो आज हम फर्स्ट वीडियो बनाने जा रहे हैं। BZYCT subject code है, ध्यान रखिएगा BZYCT 131 क्या है, सब्जेक्ट कोड है और बुक का नाम है आपका एनिमल डाइवर्सिटी। ठीक है, तो आज हम BZYCT 131, अ, एनिमल डाइवर्सिटी पढ़ने वाले हैं। तो इसका ब्लॉक वन है आपका, ब्लॉक वन है असिलोमेट्स। क्या है? असिलोमेट्स। असिलोमेट्स कौन सा होता है? तो असिलोमेट जिसके पास क्या हो, सीलोमे, सीलोम्स ना हो। क्या हो? Coelom. Coelom means, coelom means guys बताइए, सीलोम मीन्स होती है सीलोम, सीलोम मीन्स होती है कैविटी। क्या होती है गाइस? कैविटी। जो जर्मिनल लेयर आपने पढ़ा है कि नहीं पढ़ा है मालूम नहीं, बट जो भी है हम उसको जब आ-, आएगा जर्म लेयर के बारे में जब पढ़ेंगे हम, आ, तब हम इसके बारे में डिस्कस कर देंगे। लेकिन मैं बता दूं सीलोम क्या होते हैं, जो कैविटी होती है, जो जर्म, जर्म सेल होते हैं उसके अंदर पाई जाने वाली जो कैविटी होती है उसको हम क्या कहते हैं, सीलोम। और जिनके पास सीलोम नहीं होता, यानी जिनके जर्म सेल में क्या है, जिनका जर्म सेल में सीलोम्स नहीं होते, वो आपके क्या कहलाते हैं, असिलोमेट्स कहलाते हैं। तो इस बुक में हम असिलोमेट्स के बारे में पढ़ने वाले हैं। पूरा का पूरा बुक असिलोमेट्स पे बेस है, बेस्ड है। एंड देखिए ये रहा आपका फ्रंट पेज, आप जिस तरीके से देख सकते हैं, जिन बच्चों को नहीं पता Zoology की बुक कैसे दिखती है तो ये फ्रंट पेज देख के आप समझ सकते हैं। देन देख लीजिए असिलोमेट्स में आपके बहुत सारे चैप्टर रहने वाले हैं। तो यूनिट वन की बात करें तो आपका एनिमल लाइक Protists यानी protozoans के बारे में हम पढ़ेंगे। एंड दूसरा यूनिट हमारा एनिमल क्लासिफिकेशन एंड आर्किटेक्चर के बारे में हम पढ़ेंगे। ठीक है, देन यूनिट थ्री हमारा फाइलम पॉरीफेरा होगा। ठीक है, इसके बारे में भी हम पढ़ेंगे। फिर उसके बाद, अ, यूनिट फोर में हम नीड एरिया के बारे में पढ़ेंगे। एंड देन यूनिट फाइव में हम प्लेटी हेलमिन्थीस के बारे में पढ़ेंगे। एंड लास्ट वाला जो आपका इस बुक का, इसका सेकंड पार्ट भी है तो उसमें अलग हम पढ़ेंगे। तो ये आपका नेमाटोडा है, उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले आप सभी बच्चों को ये मालूम होना चाहिए कि Zoology जो हम पढ़ रहे हैं वो किस पे बेस्ड होता है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल ये एनिमल किंगडम या फिर मैं बोलूँ जो एनिमल लाइक एनिमलिक ये, अ, एनिमलकुलेट्स जो होते हैं उस पे बेस्ड होता है। ठीक है, जैसे कि आपके protozoans होंगे, जैसे कि आपके, अ, जो भी हम, अ, डिफरेंट डिफरेंट के मतलब एनिमल किंगडम में पढ़ेंगे, एनिमेलिया किंगडम में प्रोटो, प्रोटिस्टा और एनिमेलिया किंगडम आपका क्या है, किसमें आता है, आपका Zoology में आता है। क्या है, जूलॉजिस्ट द्वारा स्टडी किया जाता है। तो देखिए क्या है, हमारे पहले यूनिट का नाम है, जैसे कि आप देख रहे हैं स्क्रीन पे, एनिमल लाइक Protists यानी protozoans. ठीक है, तो इंट्रोडक्शन स्टार्ट करने से पहले आप जाइए फटाफट जाके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड bell icon बटन को प्रेस कर दीजिए ताकि हमारे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले आप सभी को मिल सके। और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक आप लास्ट में कर दीजिएगा। देन देखिए क्या है, इंट्रोडक्शन हम स्टार्ट करते हैं। तो ये हमारा क्या था, हम पढ़ने वाले हैं Protists के बारे में। तो देखिए क्या है, अगर हम बात करें अर्थ पे फर्स्ट एविडेंस जो लाइफ का आ, पहली बार जो मिला था, ये लगभग लगभग अप्रॉक्सीमेटली हम मानते हैं कि 3.8 टू 4.5 बिलियन ईयर्स एगो मिला था, है। एंड देन देखिए क्या है, जो फर्स्ट सेल जो था जो डिस्कवर किया गया था कौन सा था, prokaryotic bacterial like organism that diverge through evolution over millions of year to rise to a single celled eukaryotic organism. और ऐसा माना जाता है कि जो फर्स्ट सेल था आपका क्या था, प्रोकैरियोटिक सेल यानी बैक्टीरिया लाइक सेल जो था, ऑर्गेनिज्म था, उसको सबसे पहले हुए राइज हुआ था। एंड देन क्या करे, वो बाद में डाइवर्सिफाई हुआ यानी इवोल्यूशन हुआ, यानी ये तरी एक एक तरीके से ये मान लीजिए ये क्या है, ये बैक्टीरिया सेल है। एंड देन इसी सेल से, इसी एंसेस्टर सेल से क्या है, आफ्टर आपका क्या है, यूकैरियोटिक सेल का जन्म हुआ। क्या है, यूकैरियोटिक सेल का, यूकैरियोटिक सेल का, ठीक है। आपको बताने की जरूरत नहीं है कि प्रोकैरियोटिक क्या होता है, यूकैरियोटिक क्या होता है, ये सारी चीजें हमने जब आपको botany पढ़ाया था तो बहुत अच्छे से डिटेल में इसके बारे में स्टडी करे बताया था, मतलब आपको, है ना। प्रोकैरियोटिक होता है जिनके पास क्या होता है, सेल ऑर्गेनेल्स नहीं होते एंड न्यूक्लियर मेम्ब्रेन आपके प्रेजेंट नहीं होते, मेम्ब्रेन बाउंड क्या होते हैं, न्यूक्लियस और ऑर्गेनेल्स नहीं होते, याद रखिएगा। एंड देन बात करें यूकैरियोटिक की, तो यूकैरियोटिक के पास मेम्ब्रेन बाउंड न्यूक्लियस होता है एंड ऑर्गेनेल्स भी बहुत सारे होते हैं, लैक ऑफ ऑर्गेनेल्स नहीं, यानी बहुत सारे माइटोकॉन्ड्रिया जैसे ऑर्गेनेल्स इसमें प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। तो ये कुछ डिफरेंस था। तो इस तरीके से अगर हम बात करें प्रोकैरियोटिक के, तो प्रोकैरियोटिक हमारा एशियन टाइम में या फिर मैं बोलूँ प्री एग्जिस्टिंग सेल जो था हमारा प्रोकैरियोटिक था, and the modern and advance cell जो हमारे हैं वो क्या है, यूकैरियोटिक सेल हैं, ठीक है। तो देखिए क्या है, हमने जब बैक्टीरिया पढ़ा था एंड वायरस, फंगी, वायरस नहीं आ, क्या कहते हैं, फंगी पढ़ा था एंड बहुत सारी चीज़ें पढ़े थे आ, जिसमें क्या है हमने प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म एंड प्रोकैरियोट्स के बारे में पढ़ा था, ठीक है। तो आज ज़्यादातर हमारा फोकस क्या है, यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म पे रहेगा, ठीक है। तो देखिए क्या है, even though we are do not know for sure, हम ये भी नहीं जानते सही से कि क्या है कि यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म कहाँ से ओरिजिनेट हुआ था, क्या है, है कि कैसे ओरिजिनेट हुआ और कब ओरिजिनेट हुआ। अगर हम बात करें 3.8 एंड 4.5 बिलियन से ईयर एगो, तो कोई तो था नहीं उसे देखने वाला, है ना। तो हम ये बता नहीं सकते कि कब वो इवोल्यूट हुआ, इवोल्यूशन हुआ उसमें, या फिर कैसे वो यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म बना, है, हम नहीं बता सकते। तो क्या है, अगर हम एविडेंस की बात करें तो वो इंडिकेट करते हैं कि यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म जो है वो कहाँ से एरोज हुआ है, एराइज हुआ है, तो थ्रू एंडोसिम्बायोसिस। यानी एंडोसिम्बायोसिस क्या है, एक प्रोसेस है जिसमें क्या है, a relationship between two species in which organism lives in inside the cell of the another organism. क्या है, एक तरह का प्रोसेस होता है जो कि क्या होता है, दो स्पीसीज के बीच में रिलेशन स्टैब्लिश करता है। कहने का मतलब है एक स्पीसीज है, एक स्पीसीज के अंदर मान लीजिए किसी बैक्टीरिया का एंट्रेंस होता है, कौन सा बैक्टीरिया, तो प्रोकैरियोटिक बैक्टीरिया होगा आपका, प्रोकैरियोटिक बैक्टीरिया होगा। एंड देन क्या है, वो उसने क्या करा, आ, क्या कहते हैं, दो मतलब किसी भी अनदर ऑर्गेनिज्म में, में भी हो सके, ये भी बैक्टीरिया हो, हम्म, तो क्या है, इनसाइड द सेल और एक तरीके से अनदर क्या हो ऑर्गेनिज्म के अंदर रहता है। तो कहने का मतलब है आ, हो सकता है कि दो सेल मिलके, दो प्रोकैरियोटिक सेल मिलके यूकैरियोटिक सेल बनाया हो, या किस तरीके से हुआ, हम एक्चुअली हम रियलिस्टिक तौर पर हम उसे नहीं बता सकते हैं। तो ठीक है, तो यहाँ पे एंडोसिम्बायोसिस प्रोसेस हो सकता है जो कि क्या होता है, दो स्पीसीज के बीच में रिलेशनशिप होता है। क्या, कैसा रिलेशनशिप, जिसमें क्या होता है कि एक ऑर्गेनिज्म दूसरे ऑर्गेनिज्म के अंदर एक तरीके से रह रहा होता है, है ना, एज अ पैरासाइट भी हम कह सकते हैं। देखिए क्या है, as the oxygen content increase in the earth atmosphere certain aerobic bacteria. अगर हम बात करें कि अर्थ पे ऑक्सीजन का प्रेजेंस कैसे हुआ, या मैं बोलूँ जैसे कि अगर हम बात करते हैं big bang big bang theory की बात करते हैं, बिग बैंग थ्योरी से हमारा क्या है, देन हमारा uh, बहुत सारे प्लैनेट्स बने, प्लैनेट से में से एक हमारा अर्थ भी बना। अर्थ में देन क्या है, बहुत सारा पहले क्या होता था, बहुत सारे क्लाउड्स वगैरह थे, देन बहुत ज़्यादा हीटेड था, है ना। क्लाउड से जब रेन क्या हुआ, बारिश हुआ, बारिश होने के बाद क्या कहते हैं, बहुत सारे ओशंस वगैरह बने, और ओशंस में किस तरीके से सेल्स वगैरह बना। तो ये कुछ इस तरीके से प्री एवोल्यूशन प्रोसेस हैं। तो हम उस चीज़ के बारे में हम जानते हैं कि किस तरीके से ऑर्गेनिज्म धरती पे आया। तो देखिए क्या है कि जब क्या कहते हैं, धरती पे क्या आपका एटमॉस्फेयर नहीं था, क्या नहीं था, एटमॉस्फेयर नहीं था, यानी ऑक्सीजन नहीं था एटमॉस्फेयर के अंदर, तो वो ऑक्सीजन किस तरीके से आया, तो इसमें से बताया जाता है कि कुछ एनारोबिक सॉरी एरोबिक बैक्टीरिया थे जो कि क्या है, ऑक्सीजन रिलीज करते थे। क्या करते थे, ऑक्सीजन रिलीज करते थे। तो उन्हीं के कारण ही क्या हुआ, अर्थ पे ऑक्सीजन जो है एक सर्टेन अमाउंट में क्या हुआ, प्रेजेंस में आया, या मैं बोलूँ इंक्रीज हुआ लेवल। तो इस तरीके से हम हमें मानते हैं ऐसा, ठीक है। May have been engulfed larger anaerobes, फिर उसके बाद क्या है, larger anaerobe that were enable to cope with the increasing oxygen, और बहुत से कुछ ऐसे लार्जर एनारोब्स हों जो कि अनेबल थे किस तरीके से कि वो एक तरीके से इंक्रीजिंग मतलब इंक्रीज कर सके ऑक्सीजन वगैरह को, ठीक है। तो देखिए क्या है, engulfed These engulfed aerobic bacteria that enzymes that could generate energy could have become the ancestor of mitochondria. तो ये जो engulfed एनारोबिक बैक्टीरिया थे, ये क्या है, इनके पास एंजाइम्स हुआ करता था। क्या होता था, एंजाइम हुआ करता था, जो कि क्या करता था, एनर्जी जनरेट करता था। क्या करता था, एनर्जी जनरेट करता था। Could have become the ancestor of mitochondria, यानी ये एक तरीके का माइटोकॉन्ड्रिया का एंसेस्टर था। यानी जब पहले कोई बैक्टीरिया पाया जाता था तो उसके अंदर क्या होते थे, ये प्रोकैरियोटिक सेल होता था। क्या होता था, प्रोकैरियोटिक सेल था, और इसके अंदर सिंपली प्रोकैरियोटिक है तो देन इसके अंदर माइटोकॉन्ड्रिया प्रेजेंट नहीं हुआ। लेकिन माइटोकॉन्ड्रिया प्रेजेंट नहीं है और ये बैक्टीरिया कैसा है, एरोबिक है। क्या है गाइस, एरोबिक है, जो कि ऑक्सीजन जनरेट करता है। आपको मालूम होगा कि एरोबिक प्रोसेस कब होता है, जब क्या होता है, सेल के अंदर माइटोकॉन्ड्रिया प्रेजेंट होता है। लेकिन इसमें माइटोकॉन्ड्रिया नहीं है तो कुछ ना कुछ तो माइटोकॉन्ड्रिया लाइक क्या कहते हैं, एलिमेंट प्रेजेंट होगा उस सेल के अंदर। तो वो था आपका एंजाइम था। क्या था गाइस, एंजाइम। एंजाइम हेल्प करता था वो जो भी फूड वगैरह टेक करता था उसको तोड़ने में, एंड देन ब्रेक करने के बाद जब ऑक्सीजन रिलीज करता था तो वो क्या है, एक तरीके से एटमॉस्फेयर में ऑक्सीजन का प्रेजेंस बढ़ाता था। अगर बात करें हम ऑलमोस्ट प्रेजेंट डे की बात करें तो यूकैरियोट्स जो है उसके पास क्या है आपको माइटोकॉन्ड्रिया प्रेजेंट होता है, इसलिए वो मोस्टली क्या होते हैं, एरोबिक होते हैं। क्या होते हैं गाइस, एरोबिक होते हैं। अगर हम बात करें सम एंसेस्ट्रल यूकैरियोट्स की बात करें, जो पहले मतलब एंसेस्ट्रल कहने का मतलब है जो एशियंट समय में, क्या है एंशियंट, या मैं बोलूँ एशियंट भी नहीं बोलूँ, मतलब एक तरीके से मैं बोलूँ जब क्या हो रहा था, सेल का एवोल्यूशन हो रहा था, क्या होता एवोल्यूशन हो रहा था, तब की बात करूँ तब क्या है जो उसके पूर्वज थे, एंसेस्ट्रल का मतलब होता है पूर्वज, तो यूकैरियोट्स का जो पूर्वज था वो एक तरीके से क्या था, इनगल्ड फोटोसिंथेटिक बैक्टीरिया, यानी क्या था, एक फोटोसिंथेटिक बैक्टीरिया था, ऑटोट्रॉफिक फोटोसिंथेटिक बैक्टीरिया था। वो क्या है, उसके पास क्लोरोप्लास्ट हुआ करता था, जैसे कि आज प्रेजेंट ग्रीन प्लांट्स में आपको देखने को मिलता है कि क्लोरोप्लास्ट उसके अंदर प्रेजेंट होता है। तो फोटोसिंथेटिक बैक्टीरिया जो है उसके अंदर क्लोरोप्लास्ट था, और ये क्या मैन्युफैक्चर करता था, तो ये अपना फूड खुद ही मैन्युफैक्चर करता था, और उससे क्या है एनर्जी, और क्या है कौन से एनर्जी का यूज़ करके, तो सनलाइट का यूज़ करके वो क्या करता था, एज अ फोटोसिंथेटिक प्रोसेस से वो अपना फूड यानी स्टार्च वगैरह मैन्युफैक्चर करता था, ठीक है। एंड देन देखिए क्या है, जो ग्रीन एल्गी है, प्लांट है, would have been arises as a primitive eukaryotes, ठीक है। तो जो ग्रीन एल्गी हो गए या प्लांट हो गए, ये सारे ही किससे अराइज हुए हैं, तो यही प्रिमिटिव यूकैरियोट्स हैं। जैसे कि हम आ, क्या नाम है, साइनोबैक्टीरिया के बारे में पढ़ते हैं ना, बैक्टीरिया जो था, तो उसके पास क्या था आपका क्लोरोफिल प्रेजेंट था उसके अंदर, एंड देन वो फोटोसिंथेटिक प्रोसेस से क्या करता था, फूड वगैरह बनाता था। तो यही चीज़ आपको, यही फीचर जो है, यही फीचर आपको क्या है प्लांट वगैरह में भी देखने को मिलता है, ग्रीन एल्गी में भी देखने को मिलता है। ग्रीन एल्गी अभी हम पढ़ के आए हैं botany में, जिन जिन बच्चों ने botany पढ़ा है देन वो क्या है हमारा वीडियो देखा है, जिन्होंने नहीं देखा तो वो देख लेंगे। तो देखिए क्या है, ग्रीन एल्गी जो है उसमें भी आपको ये सारे फीचर्स देखने को मिलते हैं, ठीक है, फोटोसिंथेटिक प्रोसेस उसमें भी होता है। अब बात करें हम कुछ जो यूकैरियोट्स हैं जो कि क्या होते हैं, फोटोसिंथेसिस नहीं करते। क्या नहीं करते गाइस? फोटोसिंथेसिस नहीं करते, तो उसे हम क्या कहते हैं, हेटेरोट्रॉप्स कहते हैं। क्या कहते हैं गाइस? हेटेरोट्रॉप्स। याद रखिएगा, जो आपके फोटोसिंथेसिस करते हैं वो आपके क्या कहलाते हैं, ऑटोट्रॉप्स कहलाते हैं गाइस। क्या कहलाते हैं गाइस? ऑटोट्रॉप्स कहलाते हैं। एंड देन हम बात करें जो फोटोसिंथेसिस नहीं करते वो क्या कहलाते हैं, हेटेरोट्रॉप्स कहलाते हैं। यानी दो वो एनिमल क्या होते हैं, दूसरे पे डिपेंडेंट होते हैं, यानी एनिमल लाइक कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं उनमें। क्या होते हैं? एनिमल लाइक कैरेक्टरिस्टिक जो कि इवॉल्व होकर फर्दर क्या है, give rise to different group of single celled eukaryote. And then क्या है, जिस तरीके से धीरे धीरे ये इवॉल्व हुआ, ये सेल क्या है, ये जो पहला जो एंसेस्ट्रल यूकैरियोट्स था, इवॉल्व होते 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 होते, मैं एंसेस्ट्रल की बात कर रहा हूँ, यानी यूकैरियोट्स का भी पूर्वज क्या है, एंसेस्टर्स, ठीक है, हमने पढ़ा भी था आर्किया, है ना, आ, क्या कहते हैं मोनेरा, एंड देन क्या है, आ, क्या कहते हैं यूकैरिया, है ना, इन सब के बारे में हमने पढ़ा था ना, प्रोकैरिया एंड यूकैरिया, है ना। तो कुछ इसी टाइप का है, यानी एंसेस्टर की बात कर रहे हैं, यूकैरियोट्स के एंसेस्टर की बात कर रहे हैं। तो क्या था, एनिमल लाइक वो इवॉल्व कर रहा था, इवॉल्व करते करते वो क्या है, एक डिफरेंट क्या है, सिंगल सेल्ड यूकैरियोट्स में बदल गया। सिंगल सेल्ड यूकैरियोट्स यानी एक जीव बना जो कि क्या है, सिंगल सेल्ड यूकैरियोट्स था। क्या था, single single celled eukaryotes, eukaryotes कहने का मतलब है एक ऐसा ऑर्गेनिज्म बना जो कि सिंगल सेल तो था ही था, साथ साथ वो यूकैरियोट्स था, यानी एक ही सेल के अंदर अपना पूरा का पूरा फंक्शन करता हो, तो वो क्या कहलाएगा गाइस? तो वो कलेक्टिवली अगर कहें, एक साथ हम कहें तो वो कहलाया प्रोटोजोआ। क्या कहलाएगा गाइस? प्रोटोजोआ। वो क्या था? प्रोटोजोआ। अभी हम पढ़ के आ रहे हैं तो Protists के बारे में पढ़ रहे हैं, प्रोटोजोआ, Protists के। तो देखिए क्या है, such organism could perform all life function within the constraints of a single cell. क्या है कि ये जो ऑर्गेनिज्म है प्रोटोजोआ, आपका क्या है, पूरा का पूरा जो लाइफ का फंक्शन होता है वो क्या है, एक सिर्फ और सिर्फ सिंगल सेल में वो कंप्लीट करता है, या मैं बोलूँ फंक्शन करता है। तो बहुत ही एक तरीके से नायाब एक तरीके से आपको सेल देखने को मिला, यूकैरियोट सेल में देखने को मिला जो कि सिंगल सेल है, और बट सिंगल सेल होने के बावजूद भी वो क्या है, यूकैरियोट क्या कर रहा है, एक सिंगल सेल में ही पूरे का पूरा का पूरा परफॉर्मेंस परफॉर्म कर रहा है, फंक्शन परफॉर्म कर रहा है। एंड देन बात करें बायोलॉजिस्ट की, तो वो general law accept that all organism can placed in three broad trees, namely क्या है, बैक्टीरिया, आर्किया एंड यूकैरियो, है ना। ये चीज मैंने बताया था आपको, ये हमने पढ़ा भी है, इसमें क्या नाम है, आपका botany में पढ़ा था, ठीक है। बैक्टीरिया वाला जब चैप्टर पढ़ रहे थे तो हम इसमें क्या है, जो पहला जो है आपका वो क्या है, बैक्टीरिया कहलाता है, देन दूसरा आर्किया है, एंड तीसरा आपका क्या है, यूकैरिया है। तो ये क्या है, थ्री डोमेन, ब्रॉड डोमेन में ये क्या है, एक तरीके से प्लेस किए जाते हैं, रखे जाते हैं। हम बात करें इस कोर्स की बात करें तो हम देखें कि डोमेन यूकैरिया जो है क्या है, थर्ड डोमेन यूकैरिया जो है वो क्या इंक्लूड करता है, तो unicellular eukaryotes of kingdom Protista. क्या है, यूनिसेलुलर यूकैरियोट्स, अभी जिसके बारे में हम बता रहे थे, यूनिसेलुलर क्या होते हैं, यूकैरियोट्स होते हैं जो कि प्रोटिस्टा है, वो किसके साथ होते हैं, तो मल्टी सेलुलर यूकैरियोट्स इंक्लूडेड इन, हाँ सॉरी, तो ये आपका प्रोटिस्टा में इंक्लूड कर किया जाता है। एंड देन बात करें मल्टी सेलुलर यूकैरियोट्स की, जो कि मल्टी सेलुलर होते हैं, यानी कई सारे सेल से बने होते हैं, और सारे से, और सब सेलों में एक कॉमन बात क्या होती है कि वो यूकैरियोट यूकैरियोटिक सेल होते हैं। तो वैसे सेल आपके कौन से होते हैं, प्लांटी में मिल जाएगा, फंगाई में मिल जाएगा एंड एनिमेलिया में देखने को मिल जाएगा। प्लांटी फंगी तो हमने botany में पढ़ा है या पढ़ेंगे तो। एंड देन क्या है, एनिमेलिया में भी हम मल्टी सेलुलर यूकैरियोट्स के बारे में पढ़ने वाले हैं। तो आपको ये भी बता दूं कि आ, क्या कहते हैं, plant eukaryotic cell and animal eukaryotic cell में डिफरेंस होता है, ये भी चीज़ हमने पढ़ा था, ठीक है, आप देख लेना आ, हमारे प्रीवियस videos में। एंड देन देखिए क्या है, that were earlier part of the five kingdom system of classification, जो कि क्या है, पहले ही से ही ये क्या है अर्लियर पार्ट, यानी बहुत पहले अगर हम बात करें तो ये सारे क्या थे, सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन के पार्ट थे, जिसमें क्या फाइव किंगडम आते थे। कौन कौन से आते थे गाइस, तो मोनेरा था आपका, प्रोटिस्टा था आपका, और बताइए क्या क्या था, तो फंगई था आपका, है क्या था गाइस, फंगई था, दूसरा आपका क्या था, प्लांटी था, एंड तीसरा क्या था आपका, ए सॉरी पांचवा क्या था आपका, एनिमेलिया था। तो ये कुछ फाइव किंगडम थे जो कि हम पढ़ते हुए आ रहे हैं। तो देन देखिए क्या है, ऑफ दिस प्रोटिस्टा टर्म जो है ये किसने दिया था, तो अर्नस्ट हैकल ने दिया था। किसने दिया था प्रोटिस्टा टर्म, अर्नस्ट हैकल ने कॉइन करा था 1866 में, जो कि diverse group of primitive unicellular eukaryotes है वो उसके लिए दिया गया था। क्या है, जो अभी हम प्रिमिटिव यूकैरियोट्स की बात करें यानी सिंगल सेल यूकैरियोट्स की बात कर रहे हैं, तो इनको एक नाम दिया इन्होंने अर्नस्ट हैकल ने। मैं बता दूं आपको eukaryotic and single cell eukaryotic में यही डिफरेंस है। मतलब हम बात करें प्लांटी की तो प्लांटी क्या है, मल्टी सेलर यूकैरियोट्स है। फंगी की बात करें तो मल्टी सेलर फंगी, ये मल्टी सेलर यूकैरियोट्स है। अगर बात करें एनिमेलिया के की तो ये क्या है, मल्टी सेलर एनिमेलिया है। आपको कहीं भी सिंगल सेल यूकैरियोट्स देखने को नहीं मिलेगा। जो सिंगल सेल यूकैरियोट्स कहाँ देखने को मिलेगा, तो प्रोटिस्टा में देखने को मिलेगा, ठीक है। हाँ, अगर एल्गी की बात करें तो एल्गी में भी आपको क्या सिंगल सेल प्रोकैरियोट्स देखने को मिलेगा, सिंगल सेल यूकैरियोट्स देखने को नहीं मिलेगा। तो यही इसकी जो खूबी है, यही जो कैरेक्टरिस्टिक्स है प्रिमिटिव यूनिसेलुलर यूकैरियोट्स वाली, ये क्या है, इसको एक नया नाम देती है, इसका नाम प्रोटिस्टा रखा जाता है। इसको अगर हम बात करें कि ये जो रिप्रेजेंट करता है सिर्फ और सिर्फ 10% of the total eukaryotic species, जितने भी यूकैरियोटिक स्पीसीज हैं हम बात करें 100% में से जो प्रोटिस्टा की बात करें तो 10% क्या है आपको क्या है ये जगह घेरता है एक हमारे आ, क्या है आ, एनिमल, अ, क्या कहते हैं ऑर्गेनिज्म, ठीक है। तो देन देखिए क्या है, their abundance is extremely high and biologist study, uh, for several reason. इसका जो एबंडेंस की बात करें तो ये आपको एक्सट्रीमली हाई मिल जाएगा, यानी इसमें बहुत सारे इसको आपके क्या है स्पीसीज देखने को मिल जाएंगे यूकैरियोट्स के, ये, uh, सिंगल सेल यूकैरियोट्स यानी यूनिसेलुलर यूकैरियोट्स के। एंड देन बायोलॉजिस्ट क्या है कि कुछ कारण है जिनके कारण क्या है इसको स्टडी करते हैं। तो देन देखिए क्या है पहला रीजन क्या है, याद रखिएगा ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये, ये कि किन कारण क्या है बायोलॉजिस्ट स्टडी करते हैं, क्या सेवरल रीजंस हैं। तो देखिए क्या है ये इंपॉर्टेंट होते हैं क्या मेडिकली, जिसमें क्या है सम ऑफ द प्रोटिस्टिक स्पीसीज क्या है जो काउज करते हैं इन्फेक्शियस डिजीज, यानी एक तरीके से इन्फेक्शियस मेजर इन्फेक्शियस डिजीज के काउजेज आपको क्या मिल जाएगा, प्रोटिस्टा मिल जाएगा, प्रोटिस्ट से जुड़े ऑर्गेनिज्म मिल जाएंगे। एंड देन देखिए क्या है ये एक क्रिटिकल है, अ, एक तरीके से अंडरस्टैंडिंग डेवलप करते हैं क्या कि जो इवोल्यूशन हुआ किसमें, प्लांट्स में, फंगई में या एनिमेलिया में, अगर हम एक बार प्रोटिस्ट को अच्छे से समझ लेंगे तो देन हम क्या है इस तरीके के जो सेल्स हैं multi cellular eukaryotic plants and multicellular eukaryotic fungi and multicellular eukaryotic animals के बारे में हम उसकी क्रिटिकल अंडरस्टैंडिंग्स को समझ पाएंगे। एंड देन बात करें हम तीसरा, तीसरा क्या है, ये प्ले करता है important ecological role specially in aquatic system, यानी जो हमारी इकोलॉजी है उसमें एक स्पेशल रोल, एक तरीके से इंपॉर्टेंट रोल ऑक्यूपाई करता है। जैसे कि हमारा एक्वेटिक सिस्टम है, एक्वेटिक सिस्टम में इनका प्रेजेंस, इसका एबंडेंस आपको बहुत मिल जाएगा। देखिए क्या है इसकी जो डाइवर्सिटी है, इस इसकी डाइवर्सिटी के कारण ही इसका क्या है, इसके अल्ट्रा स्ट्रक्चर में आपको देखने को मिलेगा, लाइफ साइकिल, एवोल्यूशनरी रिलेशनशिप, ये क्या है, है emerge in this group of eukaryotes, ठीक है। तो इसका जो आपने मैंने बताया, ये इसका जो अल्ट्रा स्ट्रक्चर है, ये जो इसकी लाइफ साइकिल है, जो इसके एवोल्यूशनरी रिलेशनशिप्स हैं, इसकी बात करें तो एक तरीके से इमर्ज होता है क्या, एक बहुत बड़ा ग्रुप, मतलब इस ग्रुप में यूकैरियोट्स के ग्रुप में आपका एक अलग टाइप का ऑर्गेनिज्म इमर्ज होता है। देन देखिए क्या है, it is difficult to place them a single, uh, kingdom Protista. अगर हम बात करें प्रोटिस्टा, प्रोटिस्टा के बारे में हम क्या है स्टडी कर रहे हैं, तो एक तरीके से बोले तो इसको सिंगल ग्रुप में रख पाना क्या है काफ़ी मुश्किल है, सिंगल ग्रुप में रख पाना काफ़ी मुश्किल है। देखिए क्या कारण हो सकते हैं, तो देखिए क्या है, in which they were, uh, placed earlier the general term protist and, uh, use them in the called eukaryote, single celled eukaryotes. देखिए क्या है कि ये क्या है, आ, हमने बहुत पहले से ही इसको अर्लियर क्या है इसको एक जनरल टर्म दिया था, क्या नाम दिया था, प्रोटिस्ट दिया था, क्योंकि जो भी सिंगल सेल्ड क्या है, सिंगल सेल्ड यूकैरियोट्स है, उसको हम क्या बुलाएंगे, प्रोकैरियोट्स बुलाएंगे। क्या बुलाएंगे, सिंगल सेल्ड यूकैरियोट्स जो होगा आपका प्रोकैरियो, ये, ये यूकैरियोट्स आपका क्या कहलाएगा, आ, प्रोटिस्ट कहलाएगा। तो यही टर्म हम यूज करते थे। और ये क्या होते हैं, सिंग-, आ, तो यही चीज है कि इसको सिंगल किंगडम में रख पाना मुश्किल है। तो देखिए क्या कारण है, मैं बता रहा हूँ। The unit start, uh, the general description of the accepted classification of these, uh, uh, क्या है, सिंगल सेल्ड यूकैरियोट्स।
ये यूनिट स्टार्ट होता है जिसमें क्या है, हम जनरल डिस्क्रिप्शन के बारे में बात करेंगे, जो कि एक्सेप्टेड जो भी इसका क्लासिफिकेशन है इस सिंगल सेल यूकैरियोट्स का, उसके बारे में हम पढ़ेंगे। हम बात करें आ, आ, क्या है पास्ट थर्टी इयर्स की बात करें, यानी तीस सालों के अंदर में क्या है मॉलिक्यूलर फाइलोजेनेटिक स्टडी, जो भी इसकी क्या हुई फाइलोजेनेटिक स्टडी, फाइलोजेनेटिक मतलब एवोल्यूशन से रिलेटेड करता है, एवोल्यूशंस जो भी इसके अंदर हुए उसको स्टडी करने के लिए उसको क्या कहते हैं फाइलोजेनेटिक स्टडी, यानी एवोल्यूशन को स्टडी करना यानी फाइलोजेनेटिक स्टडी कहलाता है। तो देन देखिए क्या है इसमें, तो उसमें लीड करा क्या एक्सटेंसिव मॉडिफिकेशन, इसमें क्या है एक्सटेंसिव मॉडिफिकेशन देखने को मिला इसके क्लासिफिकेशन में। जैसे कि हम इसको करेक्टराइज कर रहे हैं या करेक्टराइज नहीं क्लासीफाई कर रहे हैं, तो उसमें हमें क्या है उसके जो भी आ, क्या है आ, क्या कहते हैं जो भी उसके क्या फीचर्स हैं उसके बेसिस पे हम उसको क्लासीफाई करते हैं। तो हमें सबसे पहले फाइलोजेनेटिक स्टडीज करनी पड़ती है। देन देखिए क्या है, which is likely to change again is more evidences turn up to indicate evolutionary relationship among these unicellular organism. अब क्या है कि मान लीजिए क्या है ये इसमें ये ऐसा माना जाता है कि जो अभी हमने स्टडी कर रखी है उसमें क्या है कि कुछ चेंजेस देखने को मिल सकते हैं, यानी अगर हमें और भी ज़्यादा एविडेंसेस मिलते हैं तो एक तरीके से ये टर्न अप करता है, इंडिकेट करता है कि जो भी इसकी एवोल्यूशनरी रिलेशनशिप है वो क्या है यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म की क्या है ये ऊपर नीचे वगैरह आ सकती है। एंड देन देखिए क्या है, we then go on the study only the protists formerly grouped under phylum protozoa. अगर हम बात करें uh, कि इसको अगर हमें Protists को अगर एक सिंगुलर एक सिर्फ एक ग्रुप में रखना है या ग्रुपिंग करना है तो इसको हम क्या है फाइलम प्रोटोजोआ या फिर यूनिसेलुलर एनिमल्स में भी हम उसको इंडिकेट करते हैं, यूनिसेलुलर एनिमल्स। देन देखिए क्या है यूनिसेलुलर एनिमल्स का कहने का मतलब है जो हेटेरोट्रॉफिक protozoans होते हैं ना, प्रोटोजोआ। एंड देन देखिए वी नो दैट protozoans क्या है, really heterogeneous group of unicellular organism and term as protozoa has a formal biological status. तो हमें पता है कि जो protozoans क्या होते हैं रियली क्या होते हैं हेट्रोजीनियस होते हैं, क्या होते हैं हेट्रोजीनियस ग्रुप से बिलोंग करते हैं प्रोटोजोन। और ये जो यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म है यानी प्रोटोजोन, ये क्या है इसको हम प्रोटोजोआ टर्म भी देते हैं, क्या है प्रोटोजोआ, जो कि नो फॉर्मल बायोलॉजिकल स्टेटस, यानी उसका कोई भी फॉर्मल क्या है आपको बायोलॉजिकल स्टेटस नहीं मिलेगा। तो देखिए क्या है, even so because of their similarity to animals, क्या है कि इसलिए क्या है कि इसके अंदर जो भी है, क्योंकि इसमें सिमिलरिटीज है किसकी, एनिमल से आपको सिमिलरिटीज देखने को मिल जाएगी, इसलिए मोस्ट जूलॉजिस्ट जो है उसको वो इंटरेस्टेड होते हैं किस चीज़ में कि इनको जो ग्रुपिंग किया जाए वो ऑर्गेनिज्म के साथ किया जाए, यानी एक तरीके से एनिमल के साथ ग्रुप किया जाए। यानी यह इसमें लिखा है this group is treated along with animals, क्या है कि इस ग्रुप को इस तरीके से ट्रीट किया जाए जैसे कि हम एनिमल को ट्रीट करते हैं, है ना, इस एनिमल ग्रुपिंग में रखते हैं। Thus continue to find the place of Zoology courses. तो फिर उसके बाद ये लगातार क्या है, आपने देखा कि ये Zoology courses में आ, डाल दिया गया। समझ में आ रहा है आपको बात कि किस तरीके से हम ये Zoology में आ गया है। तो देखिए और क्या क्या है, तो इस चीज़ को हम डिस्क्राइब करेंगे अच्छे से। और आ, क्या है इसके स्ट्रक्चरल ऑर्गेनाइजेशन के बारे में, क्या क्या प्रोटोजोन का स्ट्रक्चरल ऑर्गेनाइज कैसा है, एंड इसके क्या है इसके डिटेल के बारे में जानेंगे किसके, तो लोकोमोटरी ऑर्गेनेल्स हैं, जिस तरीके से इसके ऑर्गेनेल्स क्या है फ्लोट करते हैं, मूवमेंट करते हैं, तो उसके बारे में हम जानेंगे। एंड then क्या है various method of location locomotion found in protozoans in separate section, ठीक है, अलग अलग करके हम इसको सेपरेट सेक्शन में इसके अलग अलग मेथड के बारे में जानेंगे कि किस तरीके से वो लोकोमोशन करते हैं, ठीक है, यानी किस तरीके से प्रोटोजोन में होता है ये। तो देखिए क्या है ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं इसके, तो देखिए क्या है इसके, इसको पढ़ने के बाद हम क्या सीख जाएंगे, तो enumerate the general feature of the unicellular proton pro, sorry protista and outline their position the general scheme of eukaryote classification, ठीक है। हम क्या कर लेंगे, इसका जो जनरल फीचर है यूनिसेलुलर यूकैरियोट्स का उसको हम जान पाएंगे एंड then उसको आउटलाइन भी कर पाएंगे, जो भी इसके जनरल स्कीम है यानी यूकैरियोट्स के क्लासिफिकेशन किस तरीके से किया जाता है उसको हम समझ लेंगे। देन उसके बाद जो रिसेंट क्लासिफिकेशन किया गया प्रोटोजोन को उसको हम समराइज करने वाले हैं इस चैप्टर में एंड बात करें डिस्क्राइब करेंगे क्या इसके स्ट्रक्चरल ऑर्गेनाइजेशन को, जो कि प्रोटोजोन में क्या क्या इसके स्पेशल करेक्टर्स आपको देखने को मिलते हैं वो भी हम बताएंगे। और क्या है वेरियस protozoans जो हैं उनको हम ग्रुपिंग करेंगे एंड देन उसके करेक्टरिस्टिक फीचर्स के बारे में भी जानेंगे। देन क्या है उनके मोड ऑफ लोकोमोशन के बारे में जानेंगे, तो किस तरीके से वो लोकोमोशन करते हैं या फिर उसके लोकोमोटरी ऑर्गेनल्स जो होते हैं वो इन्वॉल्व होते हैं प्रोटोजोन में है, तो उस चीज़ के बारे में भी हम जानेंगे। देन देखिए क्या है जनरल करेक्टरिस्टिक्स की बात करें, जनरल करेक्टरिस्टिक्स यानी आ, क्या क्या इसके जनरल करेक्टरिस्टिक्स हैं, तो यूनिसेलुलर यूकैरियोट्स जो होते हैं वो एक तरीके से एक ग्रुप बनाते हैं किसका, तो वो जितने भी अदर यूकैरियोट्स होते हैं उनका ग्रुप बनाते हैं, जो कि क्या ग्रीन प्लांट नहीं हो सकते आपके, ग्रीन प्लांट नहीं होंगे, फंगी नहीं होंगे या फिर एनिमल नहीं होंगे, वैसे ऑर्गेनिज्म आपके क्या कहलाएंगे, ये यूकैरियोट्स, यूनिसेलुलर यूकैरियोट्स होंगे। हाँ, क्योंकि बात करें हम ग्रीन प्लांट की, फंगी की, एनिमल की, तो ये सारे मल्टी सेलुलर होते हैं। बात करें अनलाइक यूकैरियो प्रोकैरियोट्स और क्या प्रोकैरियोट्स की तरह नहीं, लेकिन यूकैरियोट सेल जो है इनके पास क्या है, मेम्ब्रेन बाउंड न्यूक्लियस होता है to enclose their genetic material. क्या होता है आपका न्यूक्लियस में जेनेटिक मटेरियल होता है, न्यूक्लियस में जेनेटिक मटेरियल होता है, तो न्यूक्लियस में आपको क्या है न्यूक्लियर मेम्ब्रेन देखने को मिल जाएगा। न्यूक्लियर मेम्ब्रेन क्या करता है, एक तरीके से जेनेटिक मटेरियल को प्रोटे-, क्या करता है, प्रोटेक्ट करके रखता है। हाँ, तो उसी की बात की जा रही है। And other membrane bound organelles की बात करें तो इसमें आपका माइटोकॉन्ड्रिया हो गया, ठीक है, जिस जहाँ पे एनर्जी का प्रोडक्शन होता है, गोल्जी एपरेटस हो गया। एंड बात करें डाइक्टोसोम्स की तो वो भी आपको इसमें मिल जाएगा। देखिए क्या है, ये जो प्रोवाइड स्पेसिफिक लोको लोकेशंस है इस सेल के अंदर, क्या है इट्स डाइवर्स फंक्शन, क्या है इसके डाइवर्स फंक्शन को एक तरीके से बताते हैं, यानी making the structural organisation more complicated than the prokaryotic cell, यानी प्रोकैरियोटिक सेल से इसकी तुलना करें तो इसमें क्या है, इसका स्ट्रक्चरल ऑर्गेनाइजेशन है ये क्या है, मोर कॉम्प्लिकेटेड कॉम्प्लिकेटेड है, प्रोकैरियोटिक, प्रोकैरियोटिक से ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड है। तो सिमिलरली आप समझ जाइए कि इसमें क्या होंगे, आ, जो ऑर्गेनेल्स होंगे वो क्या होगा, ज़्यादा होगा, क्या होगा, ज़्यादा होगा। इस कारण क्या है, इसमें आपको डिफरेंस देखने को मिलेगा। अब देखिए ये डिफरेंस भी हमारा टेबल दे रखा है प्रोकैरियोटिक एंड यूकैरियोटिक के बारे में, इसके बारे में भी हम देखेंगे। आ, तो ये देखिए ये डिफरेंस दे रखा है। तो देखिए क्या फीचर की बात करें, ये कि, किसके बीच में दे रखा है, तो difference between cells of prokaryotic and eukaryotic, eukaryotic के बारे में। तो ये देखिए क्या 0.25, आ, क्या है ये, मैक्रोमीटर, मोस्टली इज 1 मैक्रोमीटर, ठीक है, यानी मोस्टली क्या है आपको 1 मैक्रोमीटर के मिल जाएंगे, लेकिन आपके इस बीच में होते हैं। प्रोकैरियोट्स की बात करें, प्रोकैरियोट अगर हम हायर प्लांट्स के यूकैरियोट्स की बात करें तो इसमें आपको क्या है 30 टू 50, अ, मैक्रोमीटर आपको देखने को मिल जाएगा। एंड देन बात करें, अ, क्या कहते हैं एनिमल्स की, तो आपको 10 टू 20, अ, मैक्रोमीटर यानी मोस्टली 10 मैक्रोमीटर के आपको यूकैरियोट्स मिल जाएंगे, ठीक है। सेल वॉल की बात करें तो यूजुअली क्या होता है, ये सेलुलोजिक होते हैं और किसके बने होते हैं, तो पेप्टिडोग्लाइकन के बने होते हैं। अगर मैं बात करूँ यूकैरियोट्स की तो यूकैरियोट्स में आपका कुछ अलग ही है, यानी अगर बात करें हायर प्लांट्स में तो ये प्रेजेंट होते हैं सेल वॉल, और ये क्या होते हैं, लार्जली क्या होते हैं, सेलुलोजिक होते हैं, यानी सेलुलोज के बने होते हैं। अगर बात करें यूकैरियोट्स एनिमल्स की तो यानी इसमें क्या होते हैं, सेल वॉल एब्सेंट होता है, सेल वॉल इसमें प्रेजेंट नहीं होता है। एंड देन बात करें एंडोमेम्ब्रेन्स की बात करें तो एंडोमेम्ब्रेन्स आपका एब्सेंट होता है किसमें, प्रोकैरियोटिक बैक्टीरिया में। एंड देन बात करें हम हायर प्लांट्स की, यूकैरियोटिक इसमें क्या होते हैं, एंडोमेम्ब्रेन्स प्रेजेंट होते हैं। एंड बात करें यूकैरियोटिक एनिमल्स की बात करें तो इसमें भी प्रेजेंट होते हैं। न्यूक्लियर मेम्ब्रेन की बात करें तो इसमें एब्सेंट होते हैं, प्रोकैरियोटिक सेल में आपका न्यूक्लियर मेम्ब्रेन नहीं होता क्योंकि इसके नेक्स्ट नेक्स्ट आपके क्या होते हैं, जेनेटिक मटेरियल्स होते हैं। एंड देन क्या है, अगर हम बात करें हायर प्लांट्स की, हायर प्लांट्स में यूकैरियोट्स में प्रेजेंट होता है एंड इसी तरीके से यूकैरियोट्स एनिमल में भी प्रेजेंट होता है। एंड देन देखिए क्या है क्रोमोसोम की, तो ये सिंगल भी होते हैं, सर्कुलर भी होते हैं और नो हिस्टोन, इसमें क्या होते हैं, हिस्टोन्स नहीं होते, ये हमें मालूम है सिंगल और सर्कुलर। तो एंड देन देखिए क्या है, आ, आ, ये देखिए प्लांट सेल में आपके क्या है, प्लांट सेल में आपका क्या है, यूकैरियोटिक सेल में मल्टी लीनियर आपको देखने में लीनियर कॉम्प्लेक्स विथ हिस्टोन आपको मिल जाएगा। हिस्टोन्स यानी इसमें प्रेजेंट होते हैं जो कि किस तरीके से होते हैं, complex with histone. And then देखिए क्या है, इसमें भी सिमिलरली आपको इसी तरीके से मिल जाएगा इसमें एनिमल सेल में। एंड देन न्यूक्लियस की बात करें तो इसके अंदर न्यूक्लियो न्यूक्लियो न्यूक्लियोस, ठीक है, न्यूक्लियोस जो है आपका इसमें एब्सेंट होता है, आ, क्योंकि इसमें क्या होता है, न्यूक्लाई होता है, हाँ, नहीं आ, नहीं न्यूक्लाई नहीं, क्या कहते हैं उसे, चलिए मैं भूल रहा हूँ, मैं बता दूंगा आपको। एंड देन देखिए इसमें प्रेजेंट होता है न्यूक्लियस, इसमें भी न्यूक्लियोलस प्रेजेंट होता है। बात करें डिवीजन की तो एमिटोसिस आपको क्या होता है, एमिटोसिस के थ्रू ये क्या होता है, डिवीजन करता है। कौन, प्रोकैरियोटिक सेल। एंड बात करें हम प्लांट में यूकैरियोटिक सेल में तो माइटोसिस एंड मियोसिस प्रोसेस होता है, जिसके थ्रू क्या करते हैं, डिवीजन होता है इनमें, चाहे सेक्सुअल हो या फिर सेलुलर डिवीजन हो, ठीक है। एंड देन बात करें माइटोसिस की बात करें, मियोसिस की बात करें तो एनिमल सेल में भी आपको देखने को मिल जाएगा, यूकैरियोटिक सेल में देखने को मिल जाएगा। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की बात करें तो प्रोकैरियोटिक में रेयर होता है ना, प्रोकैरियोटिक में रेयर होता है, लेकिन अगर बात करें प्लांट्स एंड एनिमल की बात करें यूकैरियोट्स में तो ये कॉमन आपको देखने को मिल जाएगा। राइबोसोम्स आपके क्या होते हैं, छोटे होते हैं, जो कि सेवेंटी सेडबर्ग यूनिट के बने होते हैं। एंड uh, आपको प्लांट एंड क्या है एनिमल में आपको 80 सेडबर्ग यूनिट में आपको देखने को मिल जाएगा, जो कि लार्जर होते हैं as compare than prokaryotic cell. Mitochondria की बात करें, माइटोकॉन्ड्रिया क्या है, absent respiratory enzymes in associated with plasma membrane. क्या है इसमें, क्या है जो रेस्पिरेटरी एंजाइम्स होता है वो एसोसिएट होता है और इसमें क्या होता है प्लाज्मा मेम्ब्रेन के साथ होता है। किसके साथ होता है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन। यानी माइटोकॉन्ड्रिया क्या होता है, इसमें एब्सेंट होता है, उसके जगह पे क्या होता है तो रेस्पिरेटरी एंजाइम्स होता है, है ना, जो कि प्लाज्मा मेम्ब्रेन के अंदर होता है, है जो कि एनर्जी प्रोडक्शन करता है सेल में। बात करें हम एनिमल सेल की या फिर प्लांट सेल या फिर एनिमल सेल की बात करें तो इसमें क्या है, यूकैरियोट्स के पास में दोनों में माइटो माइटोकॉन्ड्रिया प्रेजेंट होता है। एंड देन प्लास्टिड्स की बात करें तो प्लास्टिड्स आपका क्या है, एब्सेंट होता है प्रोकैरियोटिक सेल में। फोटोसिंथेटिक एंजाइम्स जो होते हैं इसके अंदर वो एसोसिएट करते हैं क्या, प्लाज्मा मेम्ब्रेन में। यानी आप समझ रहे हैं ये प्री एंसेस्टर एंसेस्टर आपको क्या है एक तरीके से इसमें क्या है प्लास्टिड प्रेजेंट तो नहीं है, लेकिन प्लास्टिड जैसा क्या है एक एंजाइम प्रेजेंट है जो कि क्या करता है फोटोसिंथेटिक प्रोसेस को अंजाम देता है। बात करें हम प्लास्टिड की एंड ये क्या कहते हैं प्लांट में, प्लांट में प्लांट यूकैरियोटिक सेल में तो इसके अंदर प्रेजेंट होता है, यानी ये क्या है ऑटोट्रॉफिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन को परफॉर्म करता है, ठीक है। इसमें जो आपका प्रोकैरियोटिक सेल होता है वो ऑटोट्रॉफिक क्या क्या है मोड ऑफ न्यूट्रिशन को परफॉर्म तो करता है, बट इसमें क्या होता है एंजाइम होता है, प्लास्टिड नहीं होता है। बात करें हम एनिमल सेल की, इसमें यूकैरियोट्स में, तो इसमें आपका क्या है प्लास्टिड एब्सेंट होता है, ठीक है, क्योंकि ये हेटेरोट्रॉफिक ऑर्गेनिज्म होते हैं, हेटेरोट्रॉफ को प्लास्टिड की जरूरत नहीं होती। एंड देन बात करें फ्लैगला और सीलिया की बात करें तो ये क्या है प्रेजेंट होता है, जो कि क्या होता है सिंपली मेड अप ऑफ क्या है माइक्रोफिब्रिल जो होता है उससे बना हुआ होता है। हम बात करें प्लांट्स की तो यूकैरियोटिक सेल में क्या है ये एब्सेंट देखने को मिलेगा, लेकिन अगर हम बात करें एनिमल यूकैरियोटिक सेल में तो इसमें प्रेजेंट देखने को मिलेगा, जो कि complex made up of nine peripheral and two central microfibril से बना होता है। क्या इसमें क्या है सिंगल माइक्रोफिब्रिल से बना होता है। एंड देन बात करें एनिमल यूकैरियोटिक सेल में तो इसमें क्या है टू सेंट्रल माइक्रोफिब्रिल होता है, जिसको हम क्या कहते हैं नाइन प्लस टू पैटर्न भी कहते हैं, यानी नाइन पेरिफेरल और दो क्या होते हैं सेंट्रल माइक्रोफिब्रिल होते हैं, जिसके कारण वो क्या है एक तरीके से फ्लैगला और सिलिया बनाता है। देन देखिए क्या है, इसको भी हमने बताया था आपको जब हमने पढ़ा था ना आ, क्या कहते हैं नाइन प्लस टू वाला ये जो है ये भी हमने उसमें botany में पढ़ा था। एंड then देखिए क्या है, एंडो एंड एक्सोसाइटोसिस की बात करें तो इसमें क्या होता है, एब्सेंट होता है। किसमें, तो प्रोकैरियोटिक सेल में एब्सेंट होता है। और इसमें क्या है आपका एनिमल सेल में भी एब्सेंट होता है। बात करें, सॉरी एनिमल नहीं, प्लांट सेल में भी एब्सेंट होता है। एंड एनिमल सेल की बात करें तो प्रेजेंट होता है ये, ठीक है। आ, ये जो है ना आपका ये एंडो एंड एक्सो, ये यहाँ पे लिखा हुआ है, although absent in higher plants. क्या है, हायर प्लांट्स में तो एब्सेंट होता है एंड इसके जो फीचर्स होते हैं ये मोर प्रिमिटिव होते हैं प्लांट्स के। क्या है, मोर प्रिमिटिव आपको प्लांट्स के फीचर्स आपको देखने को मिल जाएंगे। देन आपको बताता हूं मैं आगे। देन इसके बाद हमारा है इन द नेक्स्ट सेक्शन. अब हम अगले सेक्शन में क्या पढ़ने वाले हैं, तो देखिए क्या है, इसमें कुछ मेजर ग्रुप हैं। नहीं नहीं नहीं, हमारा कुछ छूट गया था यहाँ पे, देखिए। हाँ देखिए क्या है, यूनिसेलुलर यूकैरियोट्स जो है आपका वेरी डाइवर्स ग्रुप आपको देखने को मिल जाएगा, यानी इसकी जो डाइवर्सिटी है इसमें विविधताएं बहुत सारे हैं, मतलब इसमें बहुत सारे टाइप्स के आपको यूकैरियोट्स देखने को मिल जाएंगे। सिंगल सेल यूकैरियोट, ये सिंगल सेल यूकैरियोट जो है ट्रेडिशनली जिसे हम प्रोटोजोआ कहते हुए आ रहे हैं, जब हम छोटी छोटी क्लास में थे तब भी हम प्रोटोजोआ ही कहते थे। तो ये क्या है, सिंपलेस्ट यूकैरियोट्स होते हैं, बट क्या होता है इनका जो सेलुलर लेवल होता है वो क्या होता है, बहुत बहुत ही ज़्यादा कॉम्प्लेक्स होता है। ये परफॉर्म करते हैं सारे फंक्शंस को क्या है, सिर्फ और सिर्फ एक सेल में, है ना। यानी अगर हम बात करें कि मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म होते हैं उनको परफॉर्म करने के लिए वेरियस ऑर्गन की जरूरत होती है, जैसे कि हम एनिमल्स यानी ह्यूमन बीइंग है, ह्यूमन बींग्स के आप देखोगे कि उनके पास हार्ट होता है, किडनी होती है, इंटेस्टाइन होता है, स्टोमक होता है, यानी डिफरेंट डिफरेंट टाइप ऑर्गन्स होते हैं जो कि एक तरीके से मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म को परफॉर्म करने के लिए चाहिए होता है। लेकिन हम बात करें यूकैरियोटिक सिंगल सेलुलर ऑर्गेनिज्म की, तो इसमें जो एक ही सेल के अंदर आपको क्या है सारे के सारे कॉम्प्लेक्स फंक्शंस को परफॉर्म करते हुए दिख जाएगा। देन बात करें इसकी ऑर्गेनाइज की एंड साइटोस्केलेटन की बात करें तो इसका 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 एक तरीके से आपको क्या है अलग अलग आपको स्ट्रक्चर देखने को मिल जाएगा, ठीक है, वेराई इन स्ट्रक्चर, यानी स्ट्रक्चर में आपको क्या है डिफरेंस देखने को मिल जाएगा। बात करें they also use different modes of nutrition, ये क्या है एक अलग अलग मोड्स ऑफ न्यूट्रिशन का भी यूज करते हैं। देखिए कौन कौन सा है आपका, तो कुछ क्या होते हैं पैरासिटिक होते हैं। पैरासाइटिक का मतलब यानी वो डिपेंडेंट होते हैं दूसरे ऑर्गेनिज्म पे, अपने न्यूट्रिशन के लिए क्या होते हैं डिपेंडेंट होते हैं। किस पे होते हैं, डिपेंडेंट होते हैं दूसरे ऑर्गेनिज्म पे, हैं। एंड देन कुछ होते हैं प्रीडेटरी, प्रीडेटरी यानी एक तरीके से ईटर होते हैं, यानी दूसरे ऑर्गेनिज्म को ईट करते हैं। क्या करते हैं, ईट करते हैं, मार के क्या करते हैं, किल करके क्या करते हैं, ये जो ऑर्गेनिज्म होता है उसको किल करके एंड देन वो उसे क्या कर जाते हैं, ईट कर जाते हैं, यानी खा जाते हैं, है ना। एंड देन देखिए क्या है, कुछ क्या होते हैं मिक्सोट्रॉप्स होते हैं। मिक्सोट्रॉप्स यानी कंबाइनिंग फोटोसिंथेसिस और हेटेरोट्रॉफिक न्यूट्रिशन, यानी वो कुछ फोटो मतलब फोटोसिंथेसिस भी करते हैं एंड क्या हेटेरोट्रॉफिक न्यूट्रिशन भी करते हैं, यानी प्रेडेटर भी होते हैं। क्या होते हैं, प्रेडेटर भी होते हैं। बात करें कुछ some may spend their life time, जो uh, कुछ ऐसे प्रोटेस्ट प्रोटोजोआ होते हैं जो कि क्या है पूरा का पूरा अपना समय काल या जीवन की जो अवधि होती है वो एक ही पोजीशन में क्या करते हैं, एक तरीके से स्पेंड कर देते हैं। एंड देन बात करें हम, ये क्या है मे बी कॉन्स्टेंटली मोटाइल, ये क्या होते हैं धीरे धीरे ये मोटाइल यानी एक तरीके से मोबिलिटी परफॉर्म करते हैं, ठीक है, एक जगह से दूसरी जगह मूवमेंट कर रहे होते हैं। हम बात करें रिप्रोडक्शन और इसके लाइफ साइकिल की, तो ये क्या होते हैं हाईली वेराइड होते हैं, यानी बहुत ही ज़्यादा इसमें वेरिएशन देखने को मिलता है। अगर हम बात करें जेनेटिक एंड मॉर्फोलॉजिकल स्टडीज़ की, तो हमें हमने ये देखा है, ये पाया कि कुछ जो प्रोटिस्ट होते हैं वो क्या होते हैं मोर क्लोजली आपके क्या होते हैं रिलेटेड टू प्लांट्स, यानी कुछ उसके कैरेक्टरिस्टिक्स हैं या जेनेटिक कैरेक्टरिस्टिक्स हैं वो आपको क्या है प्लांट से रिलेटेड देखने को मिलते हैं। और बात करें कुछ ऐसे भी हैं जिनका फंगी और एनिमल से भी क्या है क्लोजनेस देखने को मिलता है, दे क्या है they are to each other. हम बात करें आ, इसलिए इसको क्या है एज अ रिजल्ट ये क्या बनाया जाता है प्रोटेस्ट, प्रोटेस्टा इसको हम कहते हैं। And which all protozoans and animal uh, plant like protist uh, were placed which are abandoned and various lineages of the uh, are recognized and put them protest still used for convenience. क्या है कि जो सारे जितने प्रोटेस्ट प्रोटोजोन हैं उसको हम क्या है प्लांट लाइक प्रोटेस्टिस भी कहते हैं, जिसको हम इस ग्रुप में रखते हैं। और एक तरीके से अगर हम अबेंडन की बात करें, अबेंडेंसन की बात करें, तो इसमें वेरियस लीनेजेस जो इसके क्या है एक तरीके से कहेंगे जो उसके पूर्वज हैं वो प्रोटेस्टिस के, वो भी कह सकते हैं रिकॉग्नाइज किया जाता है इसको क्या एक टर्म में जिसको क्या कहते हैं प्रोटेस्टा। यानी हम क्या है एक तरीके से कन्वीनियंस के लिए यूज़ कर रहे हैं। मान लीजिए कि अगर हम इसको प्रोटेस्टा या प्रोटेस्टिस का यूज़ ना करें तो एक तरीके से आपको या फिर हमें समझाने में थोड़ी सी दिक्कतों का सामना कर, करना पड़ सकता है, ठीक है, क्योंकि हम एक ग्रुप में नहीं इसको क्या है क्लासीफाई कर सकते हैं। तो देखिए ये इसे क्या है प्रोटेस्टिस के अंदर ही क्लासीफाई किया गया है, किस तरीके से किया गया है इसके बारे में हम बताएंगे। इस यूनिट में प्रोवाइड किया गया है कि जो क्या है जो फाइलोजेनेटिक हाइपोथेसिस है उसके रिलेशनशिप के अमोंग क्या है, यानी यूकैरियोट्स जो लिविंग प्रेजेंट हमारे अर्थ में प्रेजेंट करता है उसकी जो फाइलोजेनेटिक हाइपोथेसिस है, यानी उसका एवोल्यूशन किस तरीके से हुआ, उसके ऊपर जो हाइपोथेसिस दिया गया है उनके रिलेशन के बीच में, तो इसको अर्थ में किस तरीके से प्रेजेंट है। देखिए क्या है, the group that were formerly included the kingdom Protista are given in single line boxes. तो यहाँ पे आप देखेंगे अभी जब मैं नीचे में दिखाऊंगा तो इसमें क्या है जो ग्रुप कुछ होंगे जो किंगडम प्रोटेस्टा को बिलोंग करते हैं वो सिंगल लाइन बॉक्सेस में होंगे, एंड कुछ फाइला होंगे जिनको क्या है सुपर ग्रुप एक रिकॉग्नाइज किया गया है, जो कि टुडे हम क्या है इसे येलो और ग्रे शेडेड बॉक्स में हमने इसको रैंक करा है। और कुछ अनरैंक्ड ग्रुप होते हैं, क्या होते हैं अनरैंक्ड ग्रुप, जो कि इंक्लूड करते हैं आ, सारे फाइला को, यानी फाइला से भी ऊपर क्या है एक अनरैंक्ड ग्रुप होता है जिसे हम क्या है सुपर ग्रुप भी कहते हैं, अनरैंक्ड ग्रुप, ठीक है, इसके बारे में भी हम बताएंगे। फाइल फाइलम फाइलम से ऊपर भी अनरैंक्ड।
फाइलम, सॉरी हाँ फाइलम इसके नीचे आता है, फाइलम इसके नीचे आएगा, ठीक है। तो इसके बारे में भी मैं बताऊंगा आपको। Dash the lines indicate the evolutionary relationship, ठीक है। तो यहाँ पे जो अभी मैं दिखाने वाला हूँ उसमें क्या है, बहुत सारे डैशेज लाइंस हैं जो कि उसके एवोल्यूशनरी रिलेशनशिप के बारे में बताते हैं कि किस तरीके से एवोल्यूशन हुआ है, एक ऑर्गेनिज्म से दूसरे ऑर्गेनिज्म के बीच में क्या-क्या रिलेशनशिप आपको देखने को मिलते हैं। तो उसके बारे में हम क्या करेंगे, एक तरीके से उनके रिलेशनशिप को हम इन्वेस्टिगेशन करेंगे, इन्वेस्टिगेटेड करेंगे, और क्या है उसके फ्यूचर में जो उसके नए एविडेंसेज हैं उसको क्या है हम सामने लाने की कोशिश करेंगे, प्रकाश में लाने की कोशिश करेंगे। इसमें क्या है, नेक्स्ट सेक्शन में हम क्या है, ये देखिए थ्री मेजर ग्रुप है हमारा, एक्सकेवेटा क्या है सुपर ग्रुप, मैंने अभी बताया सुपर ग्रुप लाई करता है, आ, क्या है नाम है, अनरैंक्ड ग्रुप कहलाता है ये, फाइलम से पहले सुपर ग्रुप आते हैं। एक्सकेवेटा हो गया आपका, सैरक्लेड हो गया, क्या हो गया सैरक्लेड हो गया, एंड यूनिकॉन्टा हो गया, क्या हो गया यूनिकॉन्टा। ये हमारे थ्री ग्रुप है, इसके बारे में पढ़ने, जो कि एनिमल लाइक Protists को बिलोंग करता है। ये फॉर्मली अगर हम कहें इसको हम प्रोटोजोआ भी कह सकते हैं, ठीक है। तो देन देखिए गाइज, ये आपको जो दिख रहा है इसको थोड़ा छोटा कर देते हैं। देखिए क्या है, ये आपका अनरैंक्ड ग्रुप्स हैं। इसकी बात करें एक्सकेवेटा की बात करें जो कि ब्लू कलर में दिया हुआ है, इसके अंदर आपके क्या क्या आ जाएंगे, तो डायप्लोमोनाइड्स आ जाएंगे, पैराबैसिलिड्स आ जाएंगे एंड यूग्लेनोजोन्स आ जाएंगे। अगर हम बात करें सैरक्लेड की तो डायटम गोल्डन एल्गी, तो आपके क्या है स्पर्मेटोफाइल्स होते हैं, क्या होते हैं स्पर्मेटोफाइल्स एंड ब्राउन एल्गी आपके क्या है स्पर्मेटोफाइल्स होते हैं, है ना। तो इनको मे भी हम कंसीडर नहीं करेंगे डायटम्स एंड गोल्डन एल्गी को। देन ब्राउन एल्गी हो गया, डायनोफ्लैगलेट्स हो गया एंड क्या है सिलिएट्स, एपीकॉम्प्लेक्सन एंड सिलिएट्स के बारे में पढ़ेंगे जो कि एल्वियोलेटा के अंदर आते हैं। सार से आपका क्या हो गया, सार से स्ट्रेमेटोफाइल्स हो गया, एंड बात करें ए से आपका तो ये एल्वियोलेटा हो गया, एंड आर से बात करें तो ये क्या हो गया राइजियन, क्या लिखा है ये राइज राइजेनेरियंस, हाँ राइजेनेरियंस हो गए ये, ठीक है। तो ये आपके क्या हो गया फॉर्म्स आपके क्या हो गए, नहीं एल्विलेट्स में आपके क्या क्या आ गए, एपिकॉम्प्लेक्सन्स आ गए, सीलिएट आ गया है, ये क्या आ गया एल्विलेटा के अंदर आ गया। एंड बात करें हम राइजेरियंस की बात करें तो फॉर्म्स हो गए, ये क्या हो गया सेर्कोजोन्स हो गया, एंड रेडियोरियंस क्या है ये रेडियोलेरियंस हो गए हैं। तो ये अलग अलग हम इनको पढ़ने वाले हैं। गोल्डन और डायटम की बात करें तो ये एल्गी वाले टर्म में हमने पढ़ा था, botany में पढ़ा था, ये भी हम नहीं पढ़ेंगे। इसी तरीके से ग्रीन एल्गी वाला है, यानी जो आर्किया क्या है आर्किया प्लास्टिडा जो है आपका क्या है आर्किया प्लास्टिडा जो है, ये रेड एल्गी क्या है chlorophyte, chlorophytes and land plant जो भी है, ये सब हमने क्या है हमने एल्गी में ऑलरेडी पढ़ के आए हैं। किसमें, एल्गी में हम ऑलरेडी पढ़ के आए हैं botany में। तो इसको हम क्या पढ़ रहे हैं, हम Zoology पढ़ रहे हैं, तो हम botany के टर्म्स को स्टडी नहीं करेंगे। और अभी अभी मैंने बताया भी था कि आपका प्रोटिस्टा जो बिलोंग करता है, कुछ जो प्रोटिस्टाज होते हैं वो क्या है एनिमल्स के क्लोजेज होते हैं और कुछ जो होते हैं प्लांट के क्लोजेज होते हैं। एंड देन बात करें फंगाई की, तो फंगाई में आपका क्या होता है एक अमीबोजोन्स होते हैं। क्या होते हैं अमीबोजोन्स होते हैं, जैसे कि आपका स्लाइम माउट्स हो गया, ट्यूबलेंस हो गया, एंटम अमीबाज हो गया, या फिर न्यूक्लियरिड्स हो गए।
सॉरी ये तीन तो आपके क्या है अमीबोजोन्स में आते हैं। अब ये क्या हो गया, nucleates and fungi, choanoflagellates and animals, ये सब आपके किसमें आते हैं, ओपिस्थोकॉन्टा में आते हैं क्या। तो एनिमल को हम नहीं पढ़ेंगे, फंगई को नहीं पढ़ेंगे, ये हमारा डिफरेंट टॉपिक है। फंगई आपका किसमें है, आपका botany में आता है, एनिमल आपका Zoology में ही आता है, लेकिन इसको अभी हम नहीं पढ़ेंगे क्योंकि इसको हम एक तरीके से प्रोटेस्टा नहीं मानते। देखिए इसमें क्या है, थ्री मोस्ट इंपॉर्टेंट, क्यों क्यों नहीं मानते, क्योंकि ये क्या है, ये एनिमल आपका मल्टी सेलर है, फंगई आपका मल्टी सेलर, भले ही ये ओपिस्थोकॉन्ट्स में कहलाता है, इसकी ग्रुपिंग ओपिस्थोकॉन्ट्स में की जाती है, लेकिन क्या है ये मल्टी सेलर है, ठीक है, यही कारण है। इसी तरीके से यहाँ पे डायटम्स, रेड एल्गी, ये सब भी आपका कुछ इसी तरीके से है। देन देखिए क्या है, ऐसे ऐसे क्यू वन में आपका क्या कह रहा है, तो इसमें कह रहा है, इसमें लिस्ट करना है आ, तीन चीज़ों के बारे में, मोस्ट इंपॉर्टेंट फीचर के बारे में जो कि यूकैरियोट्स में होते हैं आपके, that distinguish them the distinguish them from prokaryotes, तो प्रोकैरियोट्स से अलग होते हैं। तो आप बता सकते हैं बिल्कुल सिस्टम अब बहुत आसान है। अगर हम बात करें न्यूक्लियर मेम्ब्रेन की बात करें, क्या प्रोकैरियोट्स के या यूकैरियोट्स के न्यूक्लियर मेम्ब्रेन की बात करें, वो क्या करता है, न्यूक्लियस को इनक्लोज करके रखता है, यानी जो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन होता है उसके अंदर प्रेजेंट होता है। अगर हम बात करें प्रोकैरियोटिक सेल की, तो उसके अंदर प्रेजेंट नहीं होता है। क्या होता है उसके अंदर जो जेनेटिक मटेरियल होते हैं वो नेक्ड होते हैं। क्या होते हैं, नेक्ड होते हैं। हाँ, और आपको क्या है कि क्रोमोसोम्स भी आपको मिल जाएंगे, न्यूक्लियस और क्रोमोसोम्स आपके क्या होते हैं, प्रेजेंट होते हैं किसमें, यूकैरियोटिक सेल में। अगर हम बात करें क्रोमोसोम्स की, <clears throat> क्रोमोसोम्स कैसे होते हैं, तो उसके साथ हिस्टन्स होते हैं। क्या यूकैरियोटिक सेल में हिस्टन्स होते हैं। अगर बात करें हम आ, क्या कहते हैं राइबोसोम्स की, तो राइबोसोम्स आपके क्या हैं, you prokaryotic cell में, प्रोकैरियोटिक सेल में आपको क्या है, आपको सेवेंटी एस यानी स्मॉलर होता है, थोड़ा सा स्मॉलर राइबोसोम देखने को मिल जाएगा। एंड देन आपका क्या है, यूकैरियोट में आपको किस तरीके से होगा, एटी एस राइबोसोम होगा। क्या एटी सेडबर्ग क्या है, थोड़ा सा ये लार्जर होगा, ठीक है, लार्जर होगा इसका साइज, तो कुछ इस तरीके से है। देन अब हम क्लासिफिकेशन की बात करते हैं। क्लासिफिकेशन जो है ट्रेडिशनली हम किस तरीके से करते आ रहे प्रोटोजोन को, तो एक तरीके से क्लासीफाई करते हैं हम उसको फ्लैगलेटेड, Amoeba और क्या है स्पोरोजोन्स जो होते हैं या फिर सिलेटेड होते हैं, उसकी तरीके से, मतलब इस तरीके से हम क्या है इसको प्रोटोजोन को ट्रेडिशनली क्लासीफाई करते हुए आए हैं। अगर हम बात करें पास्ट थर्टी ईयर की, जिसमें क्या है मॉलिकुलर फाइलोजेनेटिक क्या है, हमने उसमें क्या है एक तरीके से एक्सटेंसिव मॉडिफिकेशन करा या हमने देखा पाया, एंड क्या है उसमें जो ट्रेडिशनल क्लासिफिकेशन स्कीम है उसको क्या था एक तरीके से मोस्ट ड्रामेटिक चेंजेस, यानी इसमें बहुत सारे चेंजेस क्या है देखने को मिले, have occurred in the protist group, ठीक है, मतलब इस ग्रुप में क्या है जो पहले से क्लासिफिकेशन जो किया गया था उसको उसमें बहुत सारे चेंजेस हुए। जब क्या हुआ, जब उसमें आ, आपको क्या है मॉलिक्यूलर फाइलोजेनेटिक स्टडीज उसकी की गई, ठीक है। तो देखिए क्या है, the name of so many protists group, the name of so many protists group genera have change so many times nice then. क्या है जो इसमें जो प्रोटेस्टिस ग्रुप में या फिर इसका जो जेनरा है उसको काफ़ी समय क्या है इसमें चेंजेस देखने को मिले हैं। हम बात करें इसके क्लासिफिकेशन इसकी की तो वो एक तरीके से अनक्लियर है, यानी डिफिकल्ट है उसको डिटरमाइन करना कि उसका नेम क्या दिया जाए या फिर क्या रखा जाए, है कैसे रखा जाए। देखिए क्या है, however the scientist working with Protista agree agree that these organism as a group are polyphyletic. क्या है कि साइंटिस्ट ने जब वर्क कर रहे थे इन प्रोटेस्टस के साथ तो वो एक तरीके से राजी हुए कि जो ऑर्गेनिज्म है उसको क्या है हम फाइलो फाइलो फाइलेटिक ग्रुप में हम क्या करेंगे, ऑर्गेनाइज करेंगे, इस ग्रुप का फॉर्मेशन करेंगे। तो देखो क्या है ये, तो that is protists group have arisen from a several distinct ancestor, यानी जो प्रोटेस्टिक ग्रुप है ये किससे अराइज हुआ है, तो बहुत सारे इसके जो सेवरल डिस्टिंक्ट एक्सटेंसर यानी अलग अलग इसके जो पूर्वज रहे होंगे, एंसेस्टर्स रहे होंगे, उससे ये अराइज हुआ है। एंड बात करें हम therefore they can not be placed in one single kingdom Protista, और इसको क्या है हम कि एक सिंगल किंगडम प्रोटिस्टा में भी हम नहीं रख सकते हैं, ठीक है। तो ये देखिए क्या है, the classification scheme is given by, ये जो क्लासिफिकेशन स्कीम है ये किसके द्वारा दी जाती है, तो ये दी जाती है इंटरनेशनल सोसाइटी ऑफ प्रोटोलॉजिस्ट। क्या है जो प्रोटोलॉजिस्ट है, इंटरनेशनल सोसाइटी ऑफ प्रोटोलॉजिस्ट, ये जो संगठन है इनके द्वारा क्या किया जाता है, क्लासिफिकेशन स्कीम लाई जाती है। ये एडीएल एटल कब लाया गया, 2005 में। तो देखिए क्या है, कुड नॉट अप्लाई बोथ, ये दोनों के लिए अप्लाई नहीं होता है। अगर हम बात करें international code of botanical nomenclature की बात करें तो ये इनके लिए अप्लाई नहीं करता है, इनके रूल्स इनके कोड जो भी होते हैं इनके लिए अप्लाई नहीं करता है। या बात करें हम international code of zoological nomenclature की, इन पे भी ये अप्लाई नहीं करता। क्यों नहीं, क्योंकि इनके जो नॉर्म्स होते हैं, इनके जो तरीके होते हैं क्या है आपको डिफरेंट देखने को मिलेंगे। इनका जो तरीका होता है डिफ्रेंसिएशन या क्लासिफिकेशन करने का क्या होता है, अलग होता है एक दूसरे से। बात करें hence they are come up with a classification system having nameless ranks. इस तरीके से क्या है कि एक क्लासिफिकेशन सिस्टम आता है जिसमें क्या है कि नेमलेस रैंक, यानी उसमें जो रैंकिंग जो करेंगे वो बिना नाम का होगा, यानी rather than have a classification system with division of phylum, क्या है जैसे कि हम करते रहते हैं ना कि क्या करते हैं डिवीजन ऑफ फाइलम, जो फाइलम का डिवीजन होता है, क्लास हो गया, ऑर्डर हो गया, इससे थोड़ा सा हमारा डिफरेंस होगा। This will allow them to modify the classification of the future as the as the needs, यानी एक तरीके से इसको इस तरीके से क्लासीफाई किया गया है कि बाद में मान लीजिए कि फ्यूचर में किसी तरीके की नीड्स रहे या फिर उसमें कुछ ड्रामेटिक चेंजेस देखने को मिले तो उसका क्लासिफिकेशन क्या है दोबारा से किया जा सकते किया जा सके हैं।
देन देखिए क्या है, हाउएवर द, जैसे कि हम बात करें, जैसे कि हमने एलिमेंट्स के बारे में पढ़ा है ना chemistry में, chemistry में जो हमारे 108 एलिमेंट्स है, उसको इस तरीके से उसके आ, क्या है atomic mass and atomic number के अकॉर्डिंग क्या है आ, वो अरेंज किया गया है कि ताकि उसको क्या हो फ्यूचर में भी हम उसमें और भी एलिमेंट्स जोड़ सकें। इसी तरीके से अगर हम बात करें आ, क्या है प्रोटिस्टा की, तो प्रोटिस्टा को भी इसी तरीके से ग्रुपिंग किया गया है। जैसे भी अगर इसमें किसी भी तरह का एवोल्यूशन या फिर कुछ चेंजेस, ड्रामेटिक चेंजेस देखने को मिले तो देन उसको हम क्या कर सकें, मॉडिफाई कर सकें या करेक्शन कर सकें उसमें, ठीक है। अब हम बात करें आ, ये देखिए द ईज ऑफ स्टूडेंट, इस स्टूडेंट्स के क्या है आसानी के लिए, स्टूडेंट के लिए आसानी के लिए हम क्या करते हैं, uh, इस यूनिट में हम ट्रेडिशनल टर्म्स का ही यूज़ करेंगे, ठीक है। अभी तो हमने बोला कि भाई हम इनका यूज़ नहीं करने वाले, फाइलम क्लास ऑर्डर का यूज़ नहीं करने वाले, लेकिन हमें क्या है आपको पढ़ाना है, तो देन हमें क्या है इस टर्म को आसान ही रखने के लिए हम ट्रेडिशनल टर्म्स का ही यूज़ करेंगे, यानी फाइलम का भी यूज़ करेंगे, सब फाइलम का भी यूज़ करेंगे, फाइलम के अंदर जो फाइलम होता है वो sub phylum, class while placing in the protists in groups, ठीक है। And again you can see that the lineages in the eukaryotes have been placed under the broad super groups, ठीक है। तो ये सारे जो लिनेजेस हैं, ये सारे के सारे जो इसके वंशज हैं एक दूसरे के, उसको क्या है हम क्या करेंगे यूकैरियोटिक, यूकैरियोट्स को किसमें प्लेस करेंगे, तो कुछ हमने जो चार ब्रॉड सुपर ग्रुप बनाए हैं, है ना, अभी हम जिनके बारे में बात करेंगे करे थे, Excavata, sarclade, archaea, archaea plastida and Unikonta. Mostly हम क्या है ये तीन के बारे में पढ़ेंगे, एक्सकेवेटा, सारक्लेड एंड यूनिकॉन्टा के बारे में पढ़ेंगे। यूनिकॉन्टा में भी हम दो ही फाइलम के बारे में पढ़ने वाले हैं। तो देखिए क्या है, वी हैव लिस्टेड, तो ऐसा मत समझ लीजिएगा कि ये एक तरीके से एक न्यू क्या है किंगडम है। किंगडम आपका प्रोटिस्टा ही है, प्रोटिस्टा के अंदर जो सुपर ग्रुपिंग की गई है वही आपका Excavata, sarclade and archaea plastida and Unikonta आपका बनता है। अगर हम इनके लिस्ट को हाईलाइट करें तो only the major lineage of the Protista that were under the former kingdom protozoa. क्या है कि इसमें जो बहुत कम ही ऐसे लिनेजेस हैं प्रोटिस्टा के, मतलब बहुत सारे ऐसे लिनेजेस हैं आपको क्या है फॉर्मर, जो फॉर्मर किंगडम क्लासिफिकेशन जो की गई थी प्रोटोजोआ की उसके अंदर पाए जाते थे। आ, बात करें हम ये जो लिनेजेस हैं उसको हम किस में डिस्टिंग्विश करते हैं, तो इसको at least one morphological characteristics के साथ हम इसको क्या करते हैं एक तरीके से डिस्टिंग्विश करते हैं। तो देखिए क्या often a change of structure और फंक्शन और वन, वन और मोर ऑर्गेनिज्म, ठीक है। और इसके जो स्ट्रक्चर में आपको क्या है या फंक्शन में या फिर जो ऑर्गेनिज्म में आपको जो चेंजेस मिलता है उसके अकॉर्डिंग हम उसको वो करते हैं, डिस्टिंग्विश करते हैं।
अब बात करें हम स्टार्ट करते हैं सुपर ग्रुप एक्सकेवेटा। क्या है एक्सकेवेटा के बारे में हम पढ़ेंगे। मे भी हो सके इस ग्रुप में, मतलब आज हम इसी ग्रुप को कंप्लीट करें क्योंकि वीडियो हमारा लॉन्ग हो रहा है। देखिए क्या है, ऑल मेंबर्स ऑफ एक्सकेवेटा जो हैं वो सिमिलर होते हैं साइटोस्केलेटन फीचर्स के अकॉर्डिंग। जो उसका साइटोस्केलेटन फीचर है, जो उसका जो बाहरी बना हुआ जो स्केलेटल स्ट्रक्चर है, उसका क्या है आपको हर आ, क्या कहते हैं मेंबर मेंबर्स में आपको क्या है सिमिलर देखने को मिलेगा। कुछ ऐसे होते हैं यूनिसेलुलर स्पीसीज जिसके अंदर क्या है आपको जो ग्रुप होता है, एक ग्रुप फॉर्म करते हैं जिसमें क्या है distinguishing morphological feature that have that is an excavated feeding group found in one side of the cell. ठीक है, ये जो आपके जो एक्सकेवेटा है ये एक तरीके से अलग ही मॉर्फोलॉजिकल फीचर को शो करते हैं ये ग्रुप जो है हमारा। जैसे कि इसके अंदर फीडिंग ग्रुप हो गया, वो फाउंड होगा आपका कहाँ पे मिलेगा फीडिंग ग्रुप, जिससे वो क्या करते हैं फीड करते हैं यानी खाते हैं, वो आपको एक ही साइड मिलेगा, सेल के एक ही, ही साइड आपको देखने को मिलेगा। इसमें क्या है इंक्लूड करते हैं हम फोटोसिंथेटिक, पैरासाइटिक एंड हेट्रोट्रॉफिक या फिर सिम्बायोटिक टैक्सा जो भी होते हैं इनको हम इसमें इंक्लूड करते हैं। Photosynthetic, parasitic, heterotrophic and symbiotic taxa, याद रखिएगा सुपर ग्रुप एक्सकेवेटा की बात कर रहे हैं हम। माइटोकॉन्ड्रिया क्या है इसमें रिड्यूस होता है यानी मॉडिफाइड होता है सम ग्रुप्स के थ्रू, ये क्या है मॉडिफाई है यानी इस, और क्या क्या है इसमें फ्लैगला होता है इसमें in some differ forms and other organism, जैसे कि आपका अदर ऑर्गेनिज्म में आपको मिल जाता है, उससे क्या होता है ये थोड़ा सा डिफर होता है फ्लैगला इसमें। हम मेन protozoans की बात करें, सुपर ग्रुप इसको प्लेस किया जाता है, तो पहला प्लेस है आ, किया गया है सुपर ग्रुप को फाइलम डायप्लोमोनेडा की बात करेंगे हम। डायप्लोमोनेडा की बात करें तो कैरेक्टरिस्टिकली ये क्या होते हैं, ये इसके अंदर जो माइटोकॉन्ड्रिया होता है वो रिड्यूस होता है, यानी माइटोकॉन्ड्रिया उसमें एक तरीके से माइटोकॉन्ड्रिया तो होता है लेकिन पूरी तरह माइटोकॉन्ड्रिया नहीं होता, जिसको हम क्या कहते हैं माइटोसोम्स कहते हैं। यानी रिड्यूस माइटोकॉन्ड्रिया जो डायप्लोमोनेडा के अंदर जो प्रेजेंट होता है वो क्या कहलाता है माइटोसोम्स कहलाता है। याद रखिएगा माइटोसोम्स, माइटोसोम्स क्या है रिड्यूस्ड माइटोकॉन्ड्रिया। ठीक है, वो क्या है वो यूज नहीं करता ऑक्सीजन का, hence this cells are found in anaerobic environment. और ये क्या है आपको ये जो इसके जो सेल्स है वो आपको एनारोबिक एनवायरनमेंट में प्रेजेंट देखने को मिल जाएंगे। देखिए क्या है, दे आर कमेंसल्स और पैरासाइटिक। क्या होते हैं ये कमेंसल्स होते हैं या फिर पैरासाइटिक होते हैं, यानी क्या होते हैं दूसरे पे आश्रित होते हैं। कोई भी दूसरा कोई जीवित ऑर्गेनिज्म है, लिविंग ऑर्गेनिज्म, उस पर क्या होते हैं डिपेंडेंट होते हैं अपने न्यूट्रिशन के लिए। Include the infamous Giardia intestinalis की बात करें, इंटेस्टिनलिस ये क्या है इन्फेक्ट करता है मैमल्स को। जो भी मैमल्स हैं जैसे कि ह्यूमन की बात करें तो एक तरीके से डायरिया जो हमें होता है या फिर एब्डोमन एब्डोमिनल क्रैम्प आता है हमारे पेट में, तो आपको क्या है ये इसी कारण आपको गिरेडिया इंटेस्टिनलिस के कारण ही आपको देखने को मिलेगा। अगर हम बात करें स्ट्रक्चरली डायप्लोमोनाड्स की, तो इसके अंदर क्या है दो सिमिलर न्यूक्लाई मिल जाएगा और आपको चार फ्लैगला मिल जाएंगे जो कि एसोसिएट होंगे, यानी किससे लगे होंगे तो वो प्रत्येक न्यूक्लियस जो उसके अंदर प्रेजेंट होता है ईच न्यूक्लियस के अंदर वो आपको मिल जाएगा।
आ, आपका फिगर आ, क्या है 1.2 ए में है, उसको मैं दिखा दूंगा। देखिए क्या है, दूसरा आपका क्या है, फाइलम पैराबैसला। फाइलम पैराबैसला की बात करें तो ये क्या है, ये एनारोब्स हैं। ये क्या है, सारे एनारोब्स हैं। आइदर लैक फंक्शनल, क्या है ये लैक फंक्शनल, इसके अंदर आपको क्या मिलेंगे, माइटोकॉन्ड्रिया। इसमें भी आपको लैक फंक्शनल मिलेंगे, यानी ये भी क्या है, रिड्यूस्ड माइटोकॉन्ड्रिया है, लेकिन इसको हम क्या कहते हैं, नोन एज हाइड्रोजिनोम्स कहते हैं। क्या कहते हैं, हाइड्रोजीनोम्स कहते हैं। तो देखिए किस तरीके जीनोजोम्स कहते हैं, जीनोजोम्स, जीनोम्स नहीं, जीनोजोम्स कहते हैं, जो कि प्रोड्यूस करता है एटीपी, यानी एनर्जी जो है वो प्रोड्यूस कैसे करता है, एनारोबिकली क्या करता है, प्रोड्यूस करता है। जैसे कि जब वो एनर्जी प्रोड्यूस कर लेता है तो हाइड्रोजन जो है रिलीज करता है एज अ बाय प्रोडक्ट, जो उसका बाय प्रोडक्ट होता है उसमें हाइड्रोजन रिलीज करता है, है ना। जैसे कि बात करें हम प्लांट की, प्लांट जब क्या करता है, नहीं हम जब क्या करते हैं, क्या एनर्जी रिलीज करते हैं, क्या कहते हैं एरोबिकली, तो क्या है, यानी ऑक्सीजन का यूज़ करके हम एटीपी जब प्रोड्यूस करते हैं तो हमारे में क्या रिलीज होता है बताइए, कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज करते हैं हम, हैं। तो इसमें थोड़ा सा डिफरेंस है, ये हाइड्रोजन रिलीज करता है, यानी ये हाइड्रोजन प्रोड्यूसिंग बैक्टीरिया, बैक्टीरिया नहीं, क्या कहेंगे इसे, प्रोटेस्टा कहेंगे। एंड then देखिए क्या है, मेंबर्स ऑफ ये, इस मेंबर्स के, ये मतलब इस फाइलम के जो मेंबर्स हैं वो क्या होते हैं, स्टिफनिंग रॉड कंपोज्ड होते हैं। इसके अंदर माइक्रोट्यूबुलस जो होता है, ट्यूब्यूल्स होता है, उसके अंदर आपको क्या मिल जाएगा, स्टिफनिंग रॉड, जो कि इसको क्या बनाते हैं, सख्त बनाते हैं। क्या बनाते हैं, सख्त बनाते हैं। बात करें इसके एक्सोस्टाइल की बात करें, जो इसका एक्सोस्टाइल होता है वो एक्सटेंड होता है कहाँ से कहाँ तक, तो लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस से लेके उसका जो लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस होता है बॉडी का जो भी है, इस तरीके से अगर शेप है तो इसका जो लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस है उसमें आपको क्या है, पैराबैसला आपको देखने को मिल जाएगा। लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस में होता है वो अपने बॉडी के। एंड बात करें हम उसके मॉडिफाइड रीजन के, जिसे हम गोल्जी कॉम्प्लेक्स कहते हैं, known as the parabasal body, इसको कहते हैं पैराबेसल बॉडी कहते हैं। क्या कहते हैं गाइस, जो modified region of the Golgi complex है, जो गोल्जी कॉम्प्लेक्स का मॉडिफाइड रीजन है उसको हम क्या कहते हैं, पैराबेसल बॉडी कहते हैं। इसमें क्या होता है, आपको सिंगल न्यूक्लियस मिल जाएगा एंड बहुत सारे फ्लैगला मिल जाएंगे, यानी सेवरल फ्लैगला एसोसिएटेड होते हैं, यानी उसके साथ बहुत सारे फ्लैगला चिपके होते हैं। और क्या होते हैं, ऑल आर क्या होते हैं, सारे पैरासिटिक होते हैं। अगर हम बेस्ट एग्जांपल की बात करें तो ट्रिकोमोनास वेजिनलिस जो है आपका, ये आपको क्या मिलेगा, ये आपका बेस्ट पैरासाइटिक क्या है, पैराबैसला का उदाहरण है। तो इसमें आपको क्या है, which is sexually transmitted parasite, ये क्या है, सेक्सुअली क्या होता है, ट्रांसमिट होता है एक दूसरे से, एक व्यक्ति के अंदर से दूसरे व्यक्ति के अंदर ट्रांसपोर्ट होता है। हम बात करें ये इफेक्ट जो करता है किसे, अगर ह्यूमन बीइंग की बात करें तो वोमेन और मैन को दोनों को इफेक्ट करता है व्हेन जब आ, क्या करते हैं, ये सेक्सुअली ट्रांसमिटेड होते हैं। एंड बात करें हम सेवरल स्पीसीज की बात करें इसी की, तो ये आपका क्या है, ट्रिको ट्रिकोनिम्फा हो गया आपका, या फिर माइक्रोट्रिचा हो गया, ये लीव करते हैं किसमें, आ, जो आपका माइक्रोट्रिचा हो गया या फिर ट्रिकोनी आ, क्या है, ट्रिकोनिम्फा हो गया, ये आपका किसमें, गट ऑफ टर्माइट, जो आपके क्या होते हैं, दीमक होते हैं, टर्माइट्स होते हैं, उसके आपको क्या है, पेट में, गट में आपको देखने को मिलेगा, ठीक है, उसके गट में देखने को मिलेगा।
और क्या होता है, वुड रोचेस जो होते हैं, जो कि लकड़ी वगैरह खाते हैं, टर्माइट एंड वुड रोचेस, उसके अंदर आपको देखने को मिलेगा। ये क्या होते हैं, म्यूचुअल रिलेशनशिप में होते हैं। क्या होते हैं, म्यूचुअल, एक दूसरे को क्या करते हैं, एज अ रिलेशनशिप प्रोवाइड करते हैं, मतलब आ, क्या कहते हैं, सिम्बायोटिक कह सकते हैं, या फिर म्यूचुअल रिलेशनशिप में रहते हैं, एक दूसरे को फूड एंड शेल्टर प्रोवाइड कराते हैं। और ये एंजाइम जो प्रोड्यूस करते हैं, जो कि क्या करता है, सेलुलोज को डाइजेस्ट करता है। हम बात करें इंसेक्ट होस्ट की बात करें, वो सर्वाइव नहीं कर सकता इन सिम्बायोट्स के बिना, ठीक है। अगर उनके अंदर सिम्बायोट्स ये नहीं होंगे, प्रेजेंट नहीं होंगे, तो ये क्या करेंगे, ये सर्वाइव नहीं कर पाएंगे। यानी ट्रिकोनिम्फा हो गया या फिर आपका मिक्सोट्रिचा हो गया, ठीक है, है ना, बात समझ गए आप। देन हम चलते हैं, ये देखिए, ये आपका ग्रेडिया इंटेस्टिनलिस है। ये देखिए कुछ इस तरीके से स्ट्रक्चर होता है इसका। ये आप कॉडल फ्लैगला देख रहे हैं यहाँ पे, ये जो फ्लैगला दिख रहा है यहाँ पे कॉडल फ्लैगला, ये आपका क्या है, प्रोस्टीरियर फ्लैगला है, ये आपका क्या है, इंटीरियर फ्लैगला है। आपको अलग अलग तरीके से दिखेगा, यहाँ पे न्यूक्लियस देखने को मिलेगा, ठीक है। आ, हम बात करें ट्रिकोमोनास वेजिनलिस की बात करें तो यहाँ पे एक्सोस्टाइल की बात कर रहा था, ये रहा एक्सोस्टाइल, इसका ये नहीं, ये रहा एक्सोस्टाइल एंड न्यूक्लियस आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। ये क्या है, अंडुलेटिंग मेम्ब्रेन है ये। एंड देन बात करें ये फ्लैगला है। आ, ये देखिए क्या है, symbiotic of wood eating termites, यानी जो वुड खाने वाले जो टर्माइट्स होते हैं इसके अंदर ये प्रेजेंट होते हैं सिम्बायोट्स, जो कि क्या करते हैं, सेलुलोज को डाइजेस्ट करने का काम करते हैं। बात आ गई समझ में। आ, अब हम पढ़ेंगे फाइलो फाइलम यूग्लेनोजोआ के बारे में हम पढ़ेंगे। यूग्लेनोजोआ जो है देखिए ये इंक्लूड करता है प्रीडेटरी हेटेरोट्रॉप्स जो भी होते हैं आपके, यानी एक तरीके से जो दूसरे पे डिपेंडेंट होते हैं, यानी किल करके खाते हैं ऑर्गेनिज्म को, वो हेटेरोट्रॉप्स वो क्या है, फोटोसिंथेटिक ऑटोट्रॉप्स कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं, फोटोसिंथेटिक ऑटो, नहीं आ, कहने का मतलब है इसमें कौन कौन से फाइलम यूग्लेनोजोआ में आपको प्रीडेटरी हेटेरोट्रॉप से मिल जाएगा एंड फोटोसिंथेटिक हेटेरोट्रॉप से मिल जाएगा, मिक्सोट्रॉप से मिल जाएगा, यानी क्या है हेटेरोट्रॉप्स और ऑटोट्रॉप्स दोनों हो सकते हैं, या फिर पैरासाइट्स, यानी इसमें क्या है बहुत different different type of nutrition देखने को मिल जाएगा। देखिए क्या है, member of this phylum have a series of longitudinal microtubules that lie below the cell membrane and help it to stiffen into a pellicle। इसमें जो क्या है मेंबर्स ऑफ फाइलम, इस फाइलम के जो मेंबर हैं एक तरीके से देखेंगे तो इसमें सीरीज ऑफ लॉन्गिट्यूडनल माइक्रोट्यूबुलस देखने को मिल जाएगा, जो कि लाई करते हैं किसके बीच में, तो वो सेल मेम्ब्रेन जो है उस सेल मेम्ब्रेन के अंदर क्या स्टिफन होते हैं इनटू ए पेलिकल, जो उसके अंदर जो झिल्ली होती है, परत होती है, मेम्ब्रेन होती है, मेम्ब्रेन में आपको क्या है एक सख्त मेम्ब्रेन में आपको देखने को मिल जाएंगे। मतलब एक तरीके से मेम्ब्रेन को या पेलिकल को आ, सख्त करने का काम करता है कौन, माइक्रोट्यूबुलस, जो कि लाई करता है सेल के अंदर। आगे बात समझे, सेल मेम्ब्रेन को, है तो ये चीज़ बात समझिए। इसका जो सेल मेम्ब्रेन होता है ना, इसको एक तरीके से स्टिफन करने में काम आता है। इसमें मेन डिस्टिंग्विश की बात करें तो इसका फीचर जो है आपको इसमें क्या है, प्रेजेंस ऑफ ए रॉड मिल जाएगा विथ आइदर स्पाइरल और क्रिस्टलाइन, स्पाइरल भी आपको देखने को मिल जाएगा, क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर भी देखने को मिल जाएगा inside each of their flagella, ठीक है, इसके फ्लैगला के अंदर। आ, इसमें बेस्ट स्टडी की बात करें तो ये जो ग्रुप है यूग्लेनोजोन्स, इसको हम सब फाइलम में भी कर सकते हैं। देखिए क्या है, इसका पहला सब फाइलम है यूग्लेनोजोन्स का काइनेटोजोन, काइनेटोप्लास्टा। क्या है? काइनेटोप्लास्टा। का, का, काइटेनोप्लास्टा जो काइनेटोप्लास्टा जो है आपका single large mitochondrion with a mass of DNA associated with the kinetosome. क्या है आपका ये जो सिंगल लार्ज इसमें माइटोकॉन्ड्रियन इसमें आपको मिल जाएगा, जो कि किसके साथ होता है, इसमें मास ऑफ डीएनए मिल जाएगा जो कि एसोसिएट करता है किससे, काइनेटोसोम्स के साथ या फिर उसके बेसल बॉडी के साथ, है, जो कि उसके अंदर फ्लैगला में होते हैं, फ्लैगला में, एक फ्लैगला के अंदर। देखिए क्या फॉर्मिंग है यूनिक ऑर्गेनेल्स काइनेटोप्लास्ट, उसके अंदर एक क्या होता है, एक यूनिक ऑर्गेनेल्स होता है जिसको हम क्या कहते हैं, काइनेटोप्लास्ट कहते हैं। कौन करता है, तो मास ऑफ डीएनए जो होता है एसोसिएट करता है काइनेटोसोम या बेजल बॉडी के साथ उसके फ्लैगला में, ऑफ द फ्लैगलम, तो उस वो फॉर्मिंग क्या करता है, यूनिक ऑर्गेनेल्स काइनेटोप्लास्ट फॉर्म करता है। हम बात करें ऑल काइनेटोप्लास्टिड जो होते हैं वो लिव किसके अंदर करते हैं, सिम्बायोसिस के, आ, के थ्रू लीव करते हैं विद अदर ऑर्गेनिज्म, किसी दूसरे ऑर्गेनिज्म में, ठीक है। सम आर क्या होते हैं, पैथोजेनिक होते हैं, यानी आ, क्या होते हैं, कुछ होते हैं पैथोजेनिक जो कि क्या करते हैं, डिजीज के काउज, एक तरीके से डिजीज काउज करते हैं। एंड then देखिए क्या है, they include species that feed on prokaryotes in fresh water. और ये क्या है, कुछ ऐसे स्पीसीज होते हैं जो कि क्या करते हैं, किसमें फीड करते हैं, तो प्रोकैरियोट्स जो होते हैं ना फ्रेश वाटर में, उसके ऊपर क्या करते हैं, फीड करते हैं, उसे खाते हैं, प्रीडेटर होते हैं। And then water, marine and moist environment में आपको ये मिल जाएंगे, ठीक है। कुछ क्या होते हैं, पैरासाइट्स होते हैं, किसके ऊपर, तो प्लांट्स और एनिमल के ऊपर आपको मिल जाएंगे, हाँ। अब देखिए नेक्स्ट क्लास है, है हमारा इसी के अंदर सब फाइलम के अंदर, सब फाइलम काइनेटोप्लास्टा के अंदर एक क्लास है आपका जिसको हम क्या कहते हैं, ट्राइप ट्राइपेनोसोमेटिड सोमेटिडिया। क्या है, ट्राइपेनोसोमेट सोमेटाइडिया। तो आपका क्या है, वन और टू फ्लैगला आपको इसके अंदर अराइज होते हुए दिख जाएंगे। किसके अंदर, तो pocket typically with the para paraxial rod जो है उसका, उसके अंदर से आपको ये क्या है, दो फ्लैगला अराइज होते हुए दिख जाएंगे। और सारे ही क्या होते हैं, पैरासाइटिक होते हैं। अगर हम बात करें ट्राइपेजनो गैम्बियंस की बात करें, ट्राइपेजनो गैम्बियंस की बात करें, यहाँ पे देखिए ए में देखिए, ये वाला देखिए स्ट्रक्चर, ये देखिए, ये तो किस तरीके से आपको फ्लैगलम दिख रहा है, और इसमें काइनेटोप्लास्ट दिख रहा है, यहाँ पे काइनेटोप्लास्ट है, ये न्यूक्लियस है। तो कुछ इस तरीके से सेल होता है किसका, काइनेटोप्लास्टा का। ये बात करें हम ट्राइपेनोसोमेटिडिया की बात कर रहे हैं, तो देखिए क्या है, ये इन्फेक्ट करता है ह्यूमंस को। जैसे कि आपको कोई व्यक्ति है जिसको क्या हो जाए, स्लीपिंग सिकनेस हो जाए, वो किसके कारण होता है, तो इसी के कारण होता है, ट्राइपेनोसोमा। इसमें डिजीज का नाम भी आपका ट्राइपेनोसोमा ही है, गैम्बियंस। ये क्या करता है, न्यूरोलॉजिकल डिजीज होता है ये, जो कि क्या करता है, invariably fatal if not treated. अगर इसको हम क्या करें, अगर इसका इलाज ना करें तो एक तरीके से ये फैटल हो सकता है, यानी इंसान की डेथ तक हो सकती है। बात करें ट्राइपोसेना, ट्राइपोसोमा क्रूजी की बात करें, जो कि काउज करता है एक इंपॉर्टेंट डिजीज जिसको कहते हैं हम चेगास डिजीज, जैसे कि लेसेमेनिया। लेसेमेनिया जो है आपका, ये अनदर पैथोजेंस ऑफ क्या है, ये वाइड स्प्रेड आपको देखने को मिलेगा एशिया में, क्या है मिडिल ईस्ट में मिलेगा आपको, या फिर साउथ अमेरिका में देखने को मिलेगा। जैसे कि ये काउस क्या करता है लेसेमेनिया, तो ये जो काला जर होता है ना, या फिर विसरल कहते हैं, visceral leishmania which is widely distributed in eastern India, ठीक है। तो ये कुछ जो बीमारियां हैं वो क्या है, ट्राइपेनोसोमा के कारण, ट्राइपेजोमा स्ट्रेन के कारण होने वाली क्या है, ये सारी बीमारियां हैं जो कि आपको बहुत जगह मिल जाएंगी। ये जो लेसिमेनिया है, ये लेसिमेनिया का स्ट्रक्चर है, ये देखिए, ये लेसिमेनिया कुछ इस तरीके का होता है, ट्राइपेजनो गैम्बियंस एंड लेसिमेनिया बी वाला आपको यहाँ पे दिख जाएगा, जो कि क्या है एक तरीके से सीरियस फैटल, यानी एक तरीके से काला जर जो होता है ये इसी के कारण होता है। अब हम एक और सब फाइलम की बात करेंगे जो कि आपका क्या है, यूग्लेनिडा है। क्या है, सब फाइलम यूग्लेनिडा, जो कि क्या है पिकुलर, इसमें माइक्रोट्यूबुल्स मिल जाएगा, जो कि स्टेफन पेलिकल, यानी जिसके अंदर पेलिकुलर माइक्रोट्यूबुल्स होते हैं वो क्या करते हैं, एक तरीके से स्टेफन करते हैं उसके पेलिकल को, यानी जो इसका पेलिकल यानी आपका जो लेयर है या मैं बोलूँ मेम्ब्रेन है, उसको क्या करते हैं, हार्ड करने का काम करते हैं। क्या करने का, हार्ड करने का काम, स्टीफन का मतलब हार्ड करने का काम करते हैं। हम बात करें क्लास यूग्लेनो, यूग्लेनो आइडिया की बात करें तो ये इसमें क्या होता है, इसके पास पॉकेट होता है जिसमें क्या होता है, एक एंड में क्या होता है, दो फ्लैगला अराइज होता है और one is small and other is large. इसमें से एक फ्लैगला क्या होता है आपका स्मॉल होता है और दूसरा क्या होता है, लार्ज होता है, ठीक है। मोस्टली क्या है, फोटोसिंथेटिक होते हैं। कुछ यूग्लेनिड्स होते हैं जो कि मिक्सोट्रॉप्स होते हैं, यानी फोटोसिंथेटिक एंड हेटेरोट्रॉपिक दोनों ही होते हैं। एंड बात करें दे हैव क्लोरोप्लास्ट भी, इसके अंदर क्लोरोप्लास्ट की कौन सी टाइप पाई जाती है, तो क्लोरोप्लास्ट भी पाई जाती है, क्लोरोप्लास्ट भी। क्लोरोप्लास्ट प्रेजेंट होगा तभी तो ये फोटोसिंथेसिस करेगा। क्लोरोप्लास्ट में आपको क्लोरोप्लास्ट भी पाया जाता है। एंड दिस क्लोरोप्लास्ट जो है सराउंडेड होते हैं डबल मेम्ब्रेन द्वारा, ये क्या होते हैं, घिरे हुए होते हैं। और ये परफॉर्म क्या करते हैं, फोटोसिंथेसिस। जब क्या है सनलाइट अवेलेबल हो तो ये क्या करते हैं, एक हेटेरोट्रॉफिक की तरह क्या करते हैं, परफॉर्म कर रहे होते हैं। हाँ, अब जैसे ही क्या होती है सनलाइट चली जाती है या एब्सेंस ऑफ सनलाइट या सनलाइट की कमी होती है तो वो क्या करते हैं, वो एब्जॉर्ब करना स्टार्ट करते हैं ऑर्गेनिक न्यूट्रिएंट्स को, खाने लगते हैं, एक तरीके से एब्जॉर्ब करते हैं एनवायरनमेंट से। हाँ, मैनी अदर स्पीसीज जो हैं इंजेस्ट क्या क्या निगलते हैं वो, तो प्रे को ही निगल जाते हैं। फोगो क्या कहते हैं इसे, फैगोसाइटोसिस कहते हैं। क्या करते हैं, मैनी अदर जो स्पीसीज हैं वो इंजेस्ट करते हैं प्रे को, शिकार को क्या कर देते हैं, खा जाते हैं। किस प्रोसेस, तो फैगोसाइटोसिस के प्रोसेस से, ठीक है। जो मोस्टली आपके यूग्लेना कुछ इस टाइप का दिखता है ना, यूग्लेना इस तरीके से, इस तरीके से कुछ दिखता है, इस तरीके से, ठीक है।
तो ये क्या है, मोस्ट फ्रिक्वेंटली स्टडीड जो यूग्लेनिड है वो लैब लेबोरेटरी में जो हमने यूग्लेनिड को क्या कर रखा है, स्टडी करा है, आ, तो वो क्या है आपका यूग्लेना कहलाता है। यूग्लेना कुछ इस तरीके से दिखता है, इसमें आपको रेड आई स्पॉट देखने को मिल रहा होगा, इसमें आपको यहाँ यहाँ रेड आई स्पॉट देखने को मिल रहा। ये क्या फंक्शन करता है, तो ये ओरिएंट प्रोवाइड कराता है किसे, ऑर्गेनिज्म को टुवर्ड्स लाइट। ये लाइट की तरफ क्या है, एक तरह से ओरिएंट प्रोवाइड कराता है, ठीक है। वो वहाँ देखिए रेड रेड आपको आई स्पॉट देखने को मिला है, रेड स्पॉट आई स्पॉट जो भी है आपका, ठीक है। ये आपको क्या है, यूग्लेना आपको कॉमन क्या है लेक में आपको देखने को मिल जाएंगे, क्या है कॉमन लेक में आपको देखने को मिल जाएंगे। इसके जो एग्जाम्पल हो गए जैसे कि सोफिस्टिकेशन ऑफ प्रोटेस्टेंट स्ट्रक्चर, जो भी है आपका, ये सारी चीज़ आपको देखने को मिल जाएंगे। फ्लैगला जो है इसमें आ, क्या क्लियरली नहीं दिखेगा क्योंकि, और क्या है रेड आई जो है आपको कहीं कहीं आपको देखने को मिल जाएगा, इसमें देखने को कुछ में नहीं देखने को मिलेगा। देन आपका नेक्स्ट ग्रुप है सार, क्या है सुपर ग्रुप सार क्लेड। सार क्लेड को हम नेक्स्ट टॉपिक में पढ़ेंगे, ठीक है, क्योंकि ये वीडियो बहुत बड़ा हो चुका है। क्योंकि देखिए गाइस, ये हम क्या है Zoology पढ़ रहे हैं, Zoology में हो सकता है हमें भी थोड़ा सा बड़ा खिंच जाए, बट कोई बात नहीं, हमें तो अपना टॉपिक पूरा करना है, हमें तो अपना काम करना है ताकि हम हमारे जो स्टूडेंट्स हैं उन सभी का मार्क्स पेपर में बहुत अच्छा आ सके। आपको मैं गारंटी देता हूँ जो भी इस वीडियो को देख के जाएगा, पूरा देख के जाएगा, उसके मार्क्स जो हैं आने वाले टर्मिनल एग्जाम में टीईई में क्या है IGNOU के बच्चों का बहुत अच्छा आने वाला है। मैं भी कोई पढ़ाए या ना पढ़ाए, मैं भी नोट से भी पढ़ा दे, बहुत से जो टीचर्स अवेलेबल हैं वो भी ठीक है और हम भी अपने जगह पे ठीक हैं, ठीक है। अगर आप में से कोई बच्चा डीप स्टडी करने आया है, क्योंकि मेनली जो साइंस में पढ़ने आते हैं वो डीप स्टडी ही करने आते हैं। तो आशा करता हूं कि आप सभी को वीडियो ये बहुत पसंद आया होगा। ये हमारा Zoology का जो आपका क्या कहते हैं प्रोटिस्टा एनिमल लाइक Protists यानी protozoans के बारे में जब हम पढ़ रहे थे, इसका पार्ट वन था, ठीक है। और आने वाला जो इसके बाद जब हम सुपर ग्रुप सार क्लेड पढ़ेंगे तो वो पार्ट टू में कवर किया जाएगा, एंड देन अदर जो पार्ट होंगे वो अलग-अलग टॉपिक पे उसको भी कवर किया जाएगा, ठीक है। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो फटाफट जाके लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि हमारे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी को पहले मिले। एंड देन आपको किसी तरह की क्वेरी हो या फिर आपको कुछ में चीज़ें समझ में नहीं आई हो, वो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं, ठीक है। और इस वीडियो को हो सके तो ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों तक शेयर कीजिए, ताकि शेयर करने से क्या होगा, सिंपली आ, क्या है कि वो सभी बच्चों तक पहुंचेगी एंड वो भी अपने आ, आने वाले टर्मिनल एग्जाम में अच्छा मार्क्स परफॉर्म कर पाएंगे, ठीक है। तो आप ज़रूर करिएगा, शेयर करना बहुत अच्छा काम होता है, आप शेयर करिएगा तो दुनिया आपसे भी शेयर करेंगी, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।